हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ साइंस का एनसीईआरटी बुक से chapter number 11 the human eye and the colourful world. ठीक है, चलिए चैप्टर को डिटेल में स्टार्ट करने से पहले हर बार की तरह एक बार बेसिक ओवरव्यू ले लेते हैं कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद हम क्या-क्या चीज़ सीखेंगे, उसके बाद हम इस चैप्टर को स्टडी करेंगे। ठीक है, चलिए तो ब्रॉडली बात करें तो इस चैप्टर में टोटल छः टॉपिक्स है। सबसे पहले तो यहाँ पे Introduction है। पहला मेन टॉपिक जो आपका यहाँ से स्टार्ट होता है वो है ये The Human Eye. इसमें हम पूरा Human Eye का स्ट्रक्चर को स्टडी कर रहे होंगे, इसका बनावट कैसा होता है, अलग-अलग जो पार्ट्स है यहाँ पे इनका फंक्शन क्या है, वो चीज़ हम देख रहे होंगे। ठीक है, ये होगा Human Eye. उसके बाद हम इसी में एक और टॉपिक है छोटा सा, पावर ऑफ accommodation, इसको स्टडी करेंगे। ये छोटा सा टॉपिक है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इस चैप्टर से न्यूमेरिकल्स करना है तो आपको ये टॉपिक अच्छे से पता होना चाहिए। ठीक है, तभी आप न्यूमेरिकल्स को कर पाएंगे। तो पावर ऑफ accommodation हम पढ़ रहे होंगे। इसके बाद आ जाएगा इस चैप्टर का दूसरा मेन टॉपिक। दूसरा टॉपिक यहाँ से स्टार्ट होता है ये। इसमें हम Defects of vision, आंखों का नॉर्मली तीन डिफेक्ट होता है, Myopia, Hypermetropia, Presbyopia. ये तीनों क्या होता है, कैसे होता है और इस, इनका करेक्शन मतलब इनको ठीक कैसे किया जाता है, वो चीज़ हम देखेंगे। ठीक है, चलिए तो ये टॉपिक में इतना ही चीज़ हमें स्टडी करना है। उसके बाद आँख का बारे में इतना ही हमें पढ़ना था। उसके बाद हम आ जाएंगे prism पे। Refraction कैसे होता है prism के जरिए वो देखेंगे। ठीक है, ये हो गया तीसरा टॉपिक, छोटा सा टॉपिक है और इजी टॉपिक है। आ जाएंगे अब चौथे टॉपिक पे। चौथा टॉपिक होगा Dispersion of white light by a glass prism. Dispersion होता क्या है, white light का Dispersion कैसे होता है prism के जरिए, वो चीज़ को हम समझ रहे होंगे। ये हमने, ये हमें स्टडी करना है चौथे में। और इसी में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि Rainbow का formation कैसे होता है, उस चीज़ को हम इसी में स्टडी कर रहे होंगे। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब आ जाएंगे हम पांचवें टॉपिक पे, सेकंड लास्ट टॉपिक, ये है Atmospheric refraction. इसमें हमें दो फेनोमेनन के बारे में पढ़ना है। सबसे पहला है Twinkling of stars और दूसरा है advance sunrise and delayed sunset. ठीक है, इतना स्टडी करेंगे तो ये टॉपिक एंड होगा। और आ जाएंगे इसके बाद हम आखिरी टॉपिक पे जो कि है Scattering of light. इसके बेसिस पे हम तीन फेनोमेनन स्टडी करेंगे। पहला है Tyndall effect, जिसके बारे में आपने थोड़ा सा क्लास नाइन में भी स्टडी किया होगा। दूसरा है कि, अ, स्काई का जो कलर है वो ब्लू क्यों है, ठीक है वो। और तीसरा होगा colour of sun at sunrise and sunset. बस इतना चीज़ हम स्टडी कर लेंगे तो ये चैप्टर पूरा एंड हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो वीडियो को हम काफ़ी अच्छे से स्टडी कर रहे होंगे और इस चैप्टर को स्टडी करने के बाद आपको खुद ही फील होगा कि आप काफ़ी चीज़ सीख चुके हैं। एग्जामिनेशन में मार्क्स स्कोर करना ये तो अलग बात है ही, लेकिन आपको बहुत चीज़ इस चैप्टर से सीखने को भी मिलेगा जो आपको लाइफ में हेल्प करेगा। ठीक है, तो वीडियो को आराम आराम से पूरा एंड तक देखिएगा, एकदम जल्दबाजी नहीं करना है। और आपको पता ही है मेरा पढ़ाने का तरीका कि जब हम पढ़ाते हैं तो बीच बीच में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देते हैं ताकि आप कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ साथ आप एग्जाम के लिए भी अच्छे से तैयार हो पाए। ठीक है, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो को अगर आप पूरा एंड तक देख लेते हैं तो आपको इस चैप्टर के ऊपर और कोई वीडियो देखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो चलिए देखते हैं Introduction पार्ट में क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है कि आपने प्रीवियस चैप्टर यानी चैप्टर नंबर टेन जो कि था लाइट के ऊपर, अगर उम्मीद करते हैं आपने इस चैप्टर को देखा होगा डिटेल में, अगर आपने नहीं देखा है तो हम इसका लिंक दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो आपने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था Refraction of light के बारे में। हमने देखा था कि जो लेंस होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स लेंस और एक होता है कॉन्केव लेंस, है कि नहीं। तो इस दोनों ही लेंस से लाइट का रिफ्रैक्शन कैसे होता है इसको हमने डिटेल में स्टडी किया था प्रीवियस चैप्टर में, ठीक है। और रिपीट कर रहे हैं कि अगर आपने नहीं, ये सब आपको पता नहीं है तो आप एक बार ज़रूर इस चैप्टर को देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, हमने देखा था कि जो लेंस जो इमेज फॉर्म करता है उस इमेज का नेचर क्या होता है, यानी रियल होता है कि वर्चुअल होता है, पोजीशन कहाँ पे बनता है, साइज़ क्या होता है उस इमेज का, ये सब चीज़ हमने स्टडी किया था प्रीवियस चैप्टर में, ठीक है। तो इस चैप्टर में हम इसी सब आइडियाज़ का यूज़ करके स्टडी करेंगे Human Eye को। Human Eye भी लाइट को यूज़ करता है और हम लोग Human Eye से क्या करते हैं, अलग-अलग अपने आई से अलग-अलग ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं, ठीक है। तो Human Eye में भी क्या होता है, एक लेंस होता है। तो इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं कि इस लेंस का फंक्शन क्या है, ठीक है। और इसी लेंस का यूज़ होता है स्पेक्टेकल्स में, जो चश्मा पहनते हैं जब आपको कोई डिफेक्ट होता है, जब चश्मा पहनते हैं तो ये लेंस कैसे उस चश्मे के जरिए डिफेक्ट को ठीक करता है, उस चीज़ को हम इस चैप्टर में स्टडी करेंगे, ठीक है। फिर इसके अलावा आ, हमने प्रीवियस चैप्टर में लाइट पढ़ा था और उसके कुछ प्रॉपर्टीज़ को पढ़ा था, तो इसके बेसिस पे उसी आइडियाज़ को यूज़ करके हम स्टडी करेंगे कुछ ऑप्टिकल फेनोमेना, जो अभी आपको बताया rainbow formation, scattering of light, फिर आपका Twinkling of stars, वो सब चीज़ हम स्टडी कर रहे होंगे, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा है, we shall also discuss rainbow formation, splitting of white light, blue colour of sky, ये सब फेनोमेनन को स्टडी कर रहे होंगे, समझे। मतलब इस Introduction पार्ट में हमें यही समझ में आया कि इस चैप्टर को अगर आपको अच्छे से समझना है तो आपको प्रीवियस चैप्टर यानी लाइट वाले चैप्टर का नॉलेज होना पड़ेगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहला टॉपिक Human Eye. तो देखिए इसमें लिखा है कि Human Eye जो है ना, जो आँख है हमारा, ये one of the most valuable and sensitive sense organ है। सेंस ऑर्गन हमारे शरीर में पांच है, आईज हो गया, फिर ईयर्स, फिर नोज, फिर टंग, फिर स्किन, ठीक है, आईज। तो ये पांचों सेंस ऑर्गन में से जो आईज है ना, ये सबसे इम्पॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आई मोस्ट सिग्निफिकेंट इसलिए है क्योंकि हम आईज के जरिए ही जो बाहर का जो वर्ल्ड है, ब्यूटीफुल और कलरफुल वर्ल्ड, हम आईज के जरिए ही देख सकते हैं। अगर आईज नहीं रहा तो मतलब जीवन का ज़्यादा कुछ मतलब बचेगा नहीं, ठीक है। इसलिए आई को सबसे वैल्यूएबल सेंस ऑर्गन कहा गया है। आते हैं काम का बात पे, अब आई, Human Eye का स्ट्रक्चर को समझते हैं, ठीक है।
Human eye ठीक है कैमरे की तरह होता है, इसमें भी एक लेंस होता है जो कि एक इमेज बनाता है एक स्क्रीन पे, जिसको बोलते हैं रेटिना। इतना बात समझे। तो सबसे पहले Human Eye में आप यहाँ पे देखिए, बीच में जो ये स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, ये वाला स्ट्रक्चर जिसको यहाँ पे क्रिस्टलाइन लेंस करके नाम दिया गया है, और इसका शेप से हम समझ पा रहे हैं ये किस टाइप का शेप है। तो ये है कॉन्वेक्स लेंस, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है, कि Human Eye में कौन सा लेंस होता है, कॉन्वेक्स लेंस होता है। तो वही बात यहाँ पे बोला गया कि Human Eye क्या है, कैमरे की तरह है जिसमें एक लेंस होता है और ये लेंस इमेज फॉर्म करता है इस स्क्रीन पे। इस स्क्रीन का नाम क्या है, रेटिना है, ठीक है। अभी आएंगे इस पे वापस, ठीक है, और इस लेंस पे भी वापस आएंगे। फिलहाल आप इतना समझिए कि ये जो लेंस का शेप है वो कैसा है, कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। चलिए फिर लिखा है कि light enters the eye through a thin membrane called cornea. हमारे आंखों में लाइट जो है सबसे पहले एंटर जब करता है तो उसका सामना किसके साथ होता है, एक थिन मेम्ब्रेन के साथ साथ होता है जिसको बोलते हैं कॉर्निया। कॉर्निया यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए ये जो आंख का ऊपर वाला जो आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये और ये, ठीक है, ये जो बीच का जो लेयर आप देख रहे हैं इसी को क्या बोलते हैं, कॉर्निया बोलते हैं, ठीक है। तो लाइट जो है सबसे पहले जब आंखों में एंटर करता है तो उसका सामना क्या लेंस से होगा क्या, नहीं, लेंस के ऊपर क्या है, कॉर्निया है। तो लाइट सबसे पहले कॉर्निया से होकर गुजरता है, ठीक है। चलिए कुछ और बात जानते हैं इसके बारे में। It forms the transparent bulge on the front surface of the eye ball. मतलब ये जो कॉर्निया का जो, अ, लेयर है ये ट्रांसपेरेंट है, मतलब इससे लाइट पास हो सकता है एक जगह से एक सर, मतलब एक साइड से दूसरे साइड में लाइट पास हो सकता है, और बल्ज मतलब ऐसे ऊपर में फूला हुआ स्ट्रक्चर के रूप में ये प्रेजेंट है। समझे यहाँ तक? चलिए फिर आगे देखते हैं। आगे लिखा है the eye ball is approximately spherical in shape with a diameter of about 2.3 centimetre. ये जो पूरा आप आई बॉल देख रहे हैं ये लगभग एक बॉल की तरह है, स्फेरिकल शेप की तरह है, ठीक है। और इसका अगर डायमीटर बात करें, ये अगर सेंटर है तो इसका जो डायमीटर है ये कितना है, 2.3 सेंटीमीटर है, ठीक है, अप्रॉक्स। चलिए फिर आगे पढ़ते हैं। आगे लिखा है most of the refraction of light rays entering the eye occurs at the outer surface of the cornea. तो ज़्यादातर लाइट का जो रिफ्रैक्शन है ना वो कहाँ पे होता है, इसी कॉर्निया के आउटर सरफेस पे होता है। रिफ्रैक्शन क्या होता है, देखिए ये मान लीजिए लेंस है, मतलब ये एक कोई मीडियम से बना हुआ है तो ये एक डेंसर मीडियम है, ठीक है, और बाहर में क्या है, हवा है, तो हवा एक क्या होता है, रेयरर मीडियम होता है, ये कम गाढ़ा है, ये ज़्यादा गाढ़ा है। तो जब भी लाइट रेयरर से डेंसर मीडियम में जाता है तो लाइट का स्पीड कम जाता है और जिस वजह से लाइट बेंड कर जाता है, ठीक है। लाइट मतलब ऐसे समझिए, ये अगर, अ, लेंस है, यहाँ से अगर लाइट आ रहा है तो लाइट यहाँ पे तो हवा में ट्रैवल कर रहा है, तो हवा में इसका स्पीड ज़्यादा होता है, इसमें स्पीड कम जाएगा, तो ये लाइट यहाँ पे इसका स्पीड कम होने की वजह से लाइट ऐसे बेंड होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो इसी बेंडिंग को क्या कहते हैं, रिफ्रैक्शन कहते हैं, है कि नहीं। लास्ट चैप्टर में हमने यही स्टडी किया था। तो देखिए, तो ज़्यादातर लाइट का जो रिफ्रैक्शन है ना वो कहाँ पे होता है, इसी कॉर्निया में होता है, समझे कि नहीं। तब आप बोलेंगे कि हमने पढ़ा है कि ले-, लेंस के जरिए रिफ्रैक्शन होता है, मेन तो लेंस का काम यही है कि रिफ्रैक्शन करना है, लाइट को बेंड करना। तो जब सारा काम ये कॉर्निया ही कर दे रहा है, यहाँ पे लिखा है मोस्ट ऑफ द, ज़्यादातर लाइट का बेंडिंग कॉर्निया ही कर देता है, तब ये लेंस का क्या काम है, ये मन में सवाल आ रहा होगा। चलिए इस सवाल का आंसर ढूंढते हैं। लिखा है the the crystalline lens merely provides the finer adjustment of focal length required to focus object at different distances on the retina. Lens का काम सिर्फ इतना है, ये सिर्फ फोकल लेंथ को एडजस्ट करता है। इस लेंस का खास बात क्या है ना कि देखिए यहाँ पे एक मसल है जिसको बोलते हैं, देखिए यहाँ पे एक मसल है जिसको बोलते हैं सीलियरी मसल्स। ये ऊपर में आप देख रहे हैं ये स्ट्रक्चर यहाँ से यहाँ तक, और नीचे में आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक, ये है सीलियरी मसल्स। जब ये यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ना, मतलब इसको जब प्रेस करते हैं तब लेंस का शेप चेंज होता है। जब यहाँ से प्रेस करेंगे तो लेंस क्या हो जाएगा, ऐसे करके मोटा हो जाएगा, ठीक है। मतलब इसका जो कर्वेचर है, इसके लिए हम टर्म यूज़ करते हैं कर्वेचर, लेंस का कर्वेचर इंक्रीज हो जाता है, ठीक है, जब ये सिलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो, ठीक है, जिस वजह से लेंस मोटा हो गया, मतलब ये लाइट को अब ज़्यादा बेंड करेगा, ठीक है, इसका फोकल लेंथ डिक्रीज हो जाता है। मतलब लाइट को पहले मान लीजिए यहाँ पे बेंड कराता था वो, अब लाइट को इधर ही बेंड करा दे रहा है, मतलब इतना ही अब उसका फोकल लेंथ है, समझ रहे हैं। तो सारा के लिए सिलियरी मसल्स का है। सिलियरी मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो फोकल लेंथ डिक्रीज हो जाता है। उसी तरीके से जब सिलियरी मसल्स रिलैक्स करेंगे तो ये लेंस क्या हो जाएगा, पतला हो जाएगा, है कि नहीं। तब ये लाइट को कम बेंड करेगा और लाइट रेज दूर में जाके मिलेंगे, ठीक है, मतलब अब फोकल लेंथ जो है यहाँ से यहाँ तक वो इंक्रीज हो जाता है। तो यही लेंस का काम है। लेंस का काम सिर्फ क्या है, जो फोकल लेंथ है उसको एडजस्ट करना है। मान लीजिए आप कभी सामने का चीज़ देख रहे हैं, कभी दूर का चीज़ देख रहे हैं, फिर कभी बीच का चीज़ देख रहे हैं, तो अलग-अलग डिस्टेंस के लिए जो फोकल लेंथ का एडजस्टमेंट है वो कौन करता है, ये जो हमारा आँख का लेंस है, क्रिस्टलाइन लेंस, यही करता है, ठीक है। अगर ये लेंस ऐसा नहीं करता तो हम लोग सिर्फ एक फिक्स दूरी वाला ऑब्जेक्ट को ही देख सकते थे, ठीक है, डिपेंड करता है कि इसका फोकल लेंथ कितना था। लेकिन हम लोग जानते हैं कि सिलियरी मसल्स का वजह से इस लेंस का फोकल लेंथ इंक्रीज या फिर डिक्रीज हो सकता है, इसलिए हम अलग-अलग दूरी वाले ऑब्जेक्ट को भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो एक बार फिर से पढ़ते हैं इस लाइन को। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ था कि कॉर्निया जो है वो ज़्यादातर लाइट का रिफ्लेक्शन करवा देता है, ज़्यादातर लाइट का बेंडिंग ये कॉर्निया ही करवा देता है। तो मन में सवाल आया कि लेंस का क्या काम है, तो लेंस का काम सिर्फ इतना है कि ये finer adjustment of focal length करवाता है, जिससे कि हम ऑब्जेक्ट एट डिफरेंट डिस्टेंस, अलग-अलग दूरी पर जो ऑब्जेक्ट है उनको हम फोकस कर पाए उसके इमेज को रेटिना पे, ठीक है, यहाँ पे उनका इमेज सही तरीके से बन पाए, ये काम है इस लेंस का, ठीक है। चलिए फिर कॉर्निया के बाद एक स्ट्रक्चर आता है जिसको बोलते हैं आइरिस, ठीक है। We find a structure called iris behind the cornea. ये है कॉर्निया ऊपर वाला लेयर, उसके बाद ये बीच में आता है एक और यहाँ पे लेयर जिसको बोलते हैं एक्वस ह्यूमर। दो टाइप का ह्यूमर है, एक है यहाँ पे एक्वस ह्यूमर और दूसरा है यहाँ पे विट्रस ह्यूमर, ठीक है। ये वाटर लाइक फ्लूइड से बना होता है और ये जो विट्रस ह्यूमर है ये जेली लाइक सब्सटेंस से बना है। पूरा आई मतलब ये लेंस और रेटिना के बीच में जो स्पेस है उस स्पेस में क्या है, विट्रस ह्यूमर है, ठीक है। चलिए अब ये जेली लाइक सब्सटेंस से बना होता है, ठीक है। तो देखिए एक्वस सबसे पहले आया कॉर्निया, कॉर्निया के बाद बीच में है एक्वस ह्यूमर, उसके बाद हमारा आ जाता है यहाँ पे लिखा है एक स्ट्रक्चर है जिसको बोलते हैं आइरिस। कहाँ पे है आइरिस? ये रहा आइरिस। ये जो आप देख रहे हैं ये जो गेट जैसा दो स्ट्रक्चर बना हुआ है, ये जो दो दो गेट जैसा स्ट्रक्चर बना है इसी को क्या बोलते हैं, आइरिस बोलते हैं। बात क्लियर है यहाँ तक? चलिए देखिए लिखा है iris is a dark muscular diaphragm that control the size of the pupil. अब ये प्यूपिल क्या है? प्यूपिल यहाँ पे हम देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है प्यूपिल, ये रहा। तो ये जो गैप है इस दोनों गेट का बीच में, इसी गैप को क्या बोलते हैं, प्यूपिल बोलते हैं। फिर से रिपीट करते हैं। देखिए सबसे पहले है कॉर्निया, कॉर्निया का काम है मैक्सिमम रिफ्रैक्शन करवा देना लाइट का, ठीक है। कॉर्निया के बाद हमारा आ जाता है एक्वस ह्यूमर और एक और है ह्यूमर यहाँ पे विट्रस ह्यूमर। ये वाटर लाइक फ्लूइड सब्सटेंस से बना होता है और ये जेली लाइक सब्सटेंस से बना होता है, ठीक है। विट्रस ह्यूमर जो लेंस है और जो रेटिना है दोनों का बीच का स्पेस को कवर करता है, ठीक है। एक्वस ह्यूमर के बाद क्या आता है हमारा, ये आइरिस आता है स्ट्रक्चर। आइरिस ऐसे देखिए ये दो पर्दा जैसा स्ट्रक्चर है, इसको बोलते हैं आइरिस। और इस दोनों पर्दा का बीच में जो गेट जैसा यहाँ पे स्ट्रक्चर बना है, गैप जो है, इस गैप को बोलते हैं प्यूपिल। बात तक गहराई समझ रहे हैं? अब देखिए अब आगे पढ़ेंगे तो और अच्छे से क्लियर होगा। लिखा है यहाँ पे लिखा है the pupil regulates and controls, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, the amount of light entering the eye, the eye lens. चलिए इसको समझते हैं पहले। प्यूपिल का काम है कि आंखों के अंदर कितना लाइट एंटर करेगा उसको रेगुलेट और कंट्रोल करना। देखिए ये प्यूपिल इतना बड़ा है तो इतना जगह से लाइट एंटर कर सकता है लेंस में, ठीक है। अगर यही प्यूपिल का साइज अगर कम जाए, ठीक है, प्यूपिल अगर ये गेट सिर्फ इतना ही बड़ा रहे तो सिर्फ बहुत कम लाइट एंटर करेगा आई में, समझ रहे बातें गहराई। तो ये प्यूपिल का साइज बड़ा होगा या फिर छोटा होगा, वो बड़ा छोटा करने का काम किसका है, तो इसी आइरिस का है। ये दोनों पर्दा जो है ना, दोनों गेट जो है, ये दोनों गेट अगर यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कर गए, यहाँ पे अगर छोटा हो गए तो देखिए अब कम गैप बचा दोनों के बीच में, अब इतना ही जगह से लाइट एंटर कर सकता है, इस गैप को ही तो प्यूपिल बोलते हैं, ठीक है। मतलब जब आइरिस जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो प्यूपिल का साइज डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है, और लाइट में और आई में कम लाइट एंटर करेगा, समझे। उसी तरीके से अगर ये आइरिस जो है वो रिलैक्स करेंगे तो इसका साइज बढ़ जाएगा, प्यूपिल का साइज, और ज़्यादा लाइट आंखों में एंटर करेगा, समझे कि नहीं। वही बात यहाँ पे लिखा है।
सबसे पहले यहाँ पे देखें हम आइरिस। आइरिस का काम क्या है? आइरिस एक डार्क मस्कुलर डायफ्राम है जो कंट्रोल करता है the size of the pupil. अब ये लाइन क्लियर हुआ, ये आइरिस का काम क्या है? प्यूपिल का साइज रेगुलेट करना, ठीक है। और ये प्यूपिल का काम क्या है? कितना लाइट एंटर करेगा आंखों में उसको रेगुलेट और कंट्रोल करना, ठीक है। ये प्यूपिल का काम हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट ये दोनों, ठीक है। चलिए फिर आगे मूव करते हैं। फिर एक बार जब लाइट जो है वो लेंस में पहुंच गया तो वो लेंस इमेज बनाएगा। किस टाइप का इमेज बनता है? तो एक रियल इमेज बनता है और इन्वर्टेड। कॉन्वेक्स लेंस है हमें पता है, तो ये रियल और इन्वर्टेड इमेज ही बनाएगा। कहाँ पे? रेटिना पे, ठीक है। अब रेटिना में क्या है देखिए, रेटिना एक डेलिकेट मेम्ब्रेन है having enormous number of light sensitive cells. Retina एक ऐसा मेम्ब्रेन है, एक ऐसा परत है जहाँ पे बहुत ज़्यादा लाइट सेंसिटिव सेल्स है, मतलब ऐसे सेल्स जो लाइट पड़ने पे कुछ रिएक्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि ये जो लाइट सेंसिटिव सेल्स है ना, ये एक्टिवेट हो जाते हैं अपॉन इल्यूमिनेशन, मतलब जैसे ही इन लाइट सेंसिटिव सेल्स पे लाइट पड़ता है तो ये सब सेल्स एक्टिवेट हो जाते हैं और ये सेल्स क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट करते हैं, ठीक है। लाइट जैसे ही पड़ा ये सेल्स पे तो ये सेल्स इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट करेंगे और ये सिग्नल ऑप्टिक नर्व्स के द्वारा हमारे ब्रेन तक पहुंचाया जाएगा, ठीक है। और हमारा ब्रेन फिर इंटरप्रेट करेगा कि आपने क्या देखा। देखिए तो यहाँ पे आप रेटिना देख रहे हैं, रेटिना में क्या है, लाइट सेंसिटिव सेल्स है जो क्या करता है, जैसे ही उन पर लाइट पड़ता है तो वो एक्टिवेट हो जाते हैं और इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जनरेट करते हैं। वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स इस ऑप्टिक नर्व के थ्रू कहाँ जाएगा, हमारे ब्रेन में जाएगा और हमारा ब्रेन फिर उस जो भी चीज़ आप देखें उसको समझेगा वो, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा है, समझे कि नहीं? चलिए तो यहाँ तक क्लियर हुआ ये पूरा आई का स्ट्रक्चर और फंक्शन। एक बार अगर रिपीट करें तो देखिए, सबसे पहले आंखों में लाइट कहाँ से एंटर करता है, तो कॉर्निया से। यहाँ पे ज़्यादातर रिफ्लेक्शन होता है लाइट का, ठीक है। लेंस का काम सिर्फ क्या है, final adjustment of focal length करना लेंस का काम है, ठीक है। लेंस कैसा है, कॉन्वेक्स लेंस है। कैसा इमेज फॉर्म करता है, तो रियल इमेज बनाएगा और इन्वर्टेड, उल्टा हम देखते हैं लेकिन ब्रेन हमारा सीधा करके समझ लेता है, ठीक है। रियल और इन्वर्टेड इमेज बनता है रेटिना पे, ठीक है। उसके बाद एक्वस ह्यूमर, विट्रस ह्यूमर ये तो पता है। उसके बाद आ जाता है एक स्ट्रक्चर जिसको बोलते हैं आइरिस। आइरिस का काम क्या है, इस प्यूपिल का साइज, यानी ये जो गैप है इसका साइज रेगुलेट करना काम है, ठीक है। और ये प्यूपिल का काम क्या है, कितना लाइट हमारे आंखों में एंटर करेगा उसको रेगुलेट और कंट्रोल करने का काम प्यूपिल का है, ठीक है। फिर एक बार लाइट इस प्यूपिल के थ्रू हमारे लेंस में पहुंच गया तो लेंस ऐसा इमेज बनाएगा। कहाँ पे बनाएगा, रेटिना पे बनाएगा। रेटिना में क्या है, लाइट सेंसिटिव सेल्स है, जो सेल्स क्या करते हैं, एल्यूमिनेट होते ही, ठीक है, एल्यूमिनेट होते ही, मतलब लाइट पड़ते ही ये सेल्स एक्टिवेट हो जाते हैं और क्या जनरेट करते हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट करते हैं। और यही इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स ऑप्टिक नर्व्स के थ्रू कहाँ भेजा जाता है, हमारे ब्रेन में भेजा जाता है। तब हमारा ब्रेन इस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करता है और हम समझते हैं कि हमने क्या ऑब्जेक्ट देखा है। बात अगर यही समझे इतना। चलिए, तो ये जितना भी हम अंडरलाइन किए हैं, यहाँ से एक भी लाइन आपको नहीं छोड़ना है, ये सारा आपको अच्छे से स्टडी करना है, ठीक है। और ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट, आप ये डायग्राम पूरा अच्छे से याद कर लेंगे, ठीक है। कैसे बनाया जाता है, डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि आप इस आई के स्ट्रक्चर को समझाइए अलग अलग पार्ट्स के फंक्शन को बताते हुए, ठीक है। तो पूरा आपको ये डायग्राम बनाना पड़ेगा और ये सब पार्ट्स को लिखना पड़ेगा, ठीक है। और जितना हम अंडरलाइन किए हैं वो सब बात आप याद कर लेंगे, कर लेंगे इतना काम। चलिए आगे मूव करते हैं। आगे यहाँ पे डू you know में कुछ बात बोला गया है, इसके ऊपर भी एक क्वेश्चन बनता है, पहले पढ़ लेते हैं। देखिए इसमें लिखा है कि जब भी हम एक ब्राइट लाइट वाले रूम से अगर एक डिम लाइट वाले रूम में एंटर करते हैं, मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा रोशनी है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा अंधेरा है, अगर आप यहाँ से यहाँ पे एंटर करेंगे ना तो आपको कुछ देर के लिए कुछ भी नहीं दिखेगा, लेकिन थोड़ी देर बाद आपको इस डिम लाइट वाले रूम में भी, अंधेरे में भी कुछ कुछ दिखना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा कैसे होता है, देखिए लिखा है द प्यूपिल, समझ रहे हैं, pupil of eye act like a variable aperture whose size can be varied with the help of iris. हमें पता है कि ये प्यूपिल का साइज आइरिस के जरिए चेंज किया जा सकता है। आइरिस जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो प्यूपिल का साइज कम जाएगा और कम लाइट एंटर करेगा, है कि नहीं। और वही आइरिस जब रिलैक्स करेगा तो ये प्यूपिल का साइज बढ़ जाएगा, ज़्यादा लाइट एंटर करेगा। वही बात यहाँ पे लिखा है। When the light is very bright, जब आप ऐसे रूम में बैठे हुए हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा लाइट है, ठीक है, तब क्या होगा, ये आइरिस कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है, ये आइरिस जो है ऐसे चिपक जाएगा और ये प्यूपिल का साइज छोटा कर देगा। Iris contract the pupil to, ताकि इस छोटे से प्यूपिल्स में कम लाइट एंटर कर पाए, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी रूम में काफ़ी ज़्यादा लाइट है, उतना लाइट का जरूरत नहीं है, तो ये आइरिस कॉन्ट्रैक्ट करके प्यूपिल का साइज रिड्यूस कर देता है, ठीक है। हाउएवर इन डिम लाइट, जब आप अंधकार रूम में बैठे हुए हैं तब ये आइरिस एक्सपैंड हो जाता है, ये प्यूपिल का साइज़ को बड़ा कर देता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लाइट हमारे आंखों में एंटर करे और हम उस चीज़ों को देख पाए, ठीक है। तो अब आपको समझ में आया ये बात। चलिए, तो इसके ऊपर एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बन जाता है, आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि when why does it take some time to see objects in a cinema hall when we just enter the hall from bright sunlight, explain in brief. आप ये ऑब्जर्व किए होंगे कि जैसे आप सिनेमा हॉल में एंटर करते हैं तो आपको थोड़ी देर के लिए कुछ नहीं दिखता है, चेयर वगैरह कहाँ पे आप नहीं देख पाते हैं, ठीक है, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद आप एडजस्ट होते हैं और आपको चेयर थोड़ा थोड़ा दिखना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो इस फिनोमिनन को एक्सप्लेन कीजिए। तो इसका आंसर इसी में छिपा हुआ है, यहाँ से यहाँ तक में, ठीक है। आप इसका आंसर ऐसे लिखेंगे, the pupil regulates and controls the amount of light entering the eye, clear है।
In bright sunlight the size of the pupil is small and when we enter the cinema hall it takes some time for the pupil to expand in size due to dim light. समझे, हम बाहर में जब थे, जब ब्राइट सनलाइट था वहाँ पे हमारे प्यूपिल का साइज छोटा था वहाँ पे, क्योंकि लाइट का जरूरत उतना था नहीं, ठीक है। और जैसे ही हम सिनेमा हॉल में एंटर किए तो अचानक से अंधकार मिला हमें, तो वहाँ पे प्यूपिल का साइज जो बड़ा होगा उस बड़ा होने में थोड़ा टाइम लगा, और जैसे ही वो प्यूपिल का साइज बड़ा हो गया तो हम अंधकार में भी कुछ कुछ ऑब्जेक्ट को देख पा रहे थे, ठीक है। तो ये पूरा आंसर आपको लिख देना है, समझे। चलिए अब हम आते हैं अगले टॉपिक पे। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पावर ऑफ accommodation. Accommodation मतलब कहीं पे एडजस्ट करना, ठीक है। देखिए इसमें क्या लिखा है, जो हमारा लेंस है, आई का लेंस, ये एक फिब्रस जेली लाइक सब्सटेंस से बना हुआ है, ठीक है। इसका जो कर्वेचर है, ये वर्ड सुना सुना लग रहा है, अभी आपको थोड़ी देर पहले बताए थे, can be modified to some extent by the ciliary muscles. जो हमारा लेंस है, आई लेंस, उसका कर्वेचर को मॉडिफाई किया जा सकता है सिलियरी मसल्स के द्वारा। समझ में आ रहा है? अभी आपको यहाँ पे बताए थे कि यहाँ पे दो आपको मसल्स दिखेंगे, सिलियरी मसल्स, वो एक ऊपर में है यहाँ पे ये वाला स्ट्रक्चर और एक नीचे में है यहाँ पे ये वाला स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये सिलियरी मसल्स जब रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट करेगा उसके बेसिस पे ये लेंस पतला या फिर मोटा होगा। तो लेंस जो पतला होता है, ठीक है, और जब मोटा होता है ऐसे करके, तो इसी पतला मोटाई को होना कोई क्या बोलते हैं, कर्वेचर बोलते हैं, कर्वेचर का चेंज होना बोलते हैं। इस बोलते हैं कि इसका कर्वेचर ज़्यादा है, ये ज़्यादा कर्व है, इसलिए इसका कर्वेचर क्या है, ज़्यादा है। इसका कर्वेचर कम है क्योंकि ये ज़्यादा स्ट्रेट लग रहा है ये, ठीक है, इसका कर्वेचर लेस है, इसका कर्वेचर मोर है, समझे इतना। चलिए तो वही बात यहाँ पे लिखा है कि हमारा जो आई लेंस है उसका कर्वेचर मॉडिफाई किया जा सकता है बाय द सिलियरी मसल्स, ठीक है। द चेंज इन कर्वेचर, और जैसे ही कर्वेचर चेंज होता है, जब लेंस पतला होता है या फिर जब लेंस जब मोटा होता है, कर्वेचर जब बढ़ जाता है, तब क्या होता है, उसका फोकल लेंथ भी चेंज होता है, हो जाता है। बताइए किसका फोकल लेंथ ज़्यादा होगा? आप बोलेंगे ये मोटा है, मतलब ये लाइट को ज़्यादा बेंड करेगा और जल्दी ही लाइट को बीच से गुजार देगा यहाँ पे, ठीक है, मतलब इसका फोकल लेंथ काफ़ी छोटा है। लेकिन वही अगर लेंस पतला है यहाँ पे मान लीजिए, ठीक है, तब लाइट आ रहा है, ये लाइट को कम बेंड करेगा, वो दूर में जाके दो रेज मिलेंगे, है कि नहीं। तो यहाँ पे फोकल लेंथ ज़्यादा है, तो समझे। देखिए आई लेंस का जो कर्वेचर है वो चेंज करता है कौन, सिलियरी मसल्स, और जैसे ही कर्वेचर चेंज होता है मतलब उसका फोकल लेंथ भी चेंज हो जाता है। बात क्लियर है यहाँ तक? चलिए फिर आगे लिखा है कि when the muscles are relaxed the lens become thin. जब ये सिलियरी मसल्स में यानी सिलियरी मसल्स, ठीक है, जब ये मसल्स रिलैक्स होते हैं तो लेंस पतला हो जाता है, तो इसका फोकल लेंथ मतलब इंक्रीज हो जाता है, समझे, अभी आपको समझाए। तो जब फोकल लेंथ इंक्रीज होता है इससे हम क्या होते हैं कि डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पाते हैं, ठीक है।
फिर when you, uh, when you are looking at object closer to the eye, जब हम अपने पास के ऑब्जेक्ट को देख रहे होते हैं तब सिलियरी मसल्स क्या होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। कॉन्ट्रैक्ट, जैसे ही सिलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तब लेंस का जो कर्वेचर है वो बढ़ जाता है, मतलब, मतलब लेंस मोटा हो जाता है, इसका मतलब वहाँ पे फोकल लेंथ डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। लेंस बिकम्स थिकर और फोकल लेंथ डिक्रीजेस, इससे हम अपने पास वाले ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। बात अगर आई समझे कि नहीं? लेंस जब पतला है तो इसका फोकल लेंथ बढ़ जाता है, तब हम दूर के ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पाते हैं, ठीक है। वहीं लेंस जब मोटा है तब क्या होता है कि इसका फोकल लेंथ डिक्रीज हो जाता है और हम पास के ऑब्जेक्ट को भी देख पाते हैं। समझे कि नहीं ये बात? चलिए, वही यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है, इस पूरे पैराग्राफ में वही बात लिखा है। फिर आगे देखिए, तो इसी यही जो एडजस्टमेंट है ना कि हम दूर का ऑब्जेक्ट को भी देख पाते हैं जो लेंस पतला करके, और हम पास का ऑब्जेक्ट को भी देख पाते हैं लेंस को मोटा करके, ठीक है। तो यही जो एबिलिटी है आई लेंस का कि वो अपने फोकल लेंथ को एडजस्ट कर लेता है, इसी एबिलिटी को बोलते हैं पावर ऑफ accommodation. बात अगर ये समझे कि नहीं, इसका डेफिनेशन एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा कि डिफाइन पावर ऑफ accommodation, तो आपको लिखना पड़ेगा कि the ability of eye lens to adjust its focal length. ये जो हमारा आई लेंस है वो अपना फोकल लेंथ को एडजस्ट कर लेता है, ठीक है। इससे हम अलग-अलग दूरी के ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं क्लियरली। इसी एबिलिटी को क्या बोलते हैं, पावर ऑफ accommodation बोलते हैं। क्लियर है यहाँ तक? चलिए फिर आगे देखिए, हाउएवर यहाँ पे कुछ लिमिटेशन है, ऐसा नहीं कि आपके पास पावर ऑफ accommodation है तो आप कहीं का भी ऑब्जेक्ट को देख लीजिएगा। The focal length of eye lens can not be decrease below a certain limit. एक लिमिट है, उससे, उससे कम फोकल लेंथ नहीं हो सकता है। ये मान लीजिए यहाँ पे आपने सिलियरी मसल्स को बहुत प्रेस करके लेंस को, लेंस का कर्वेचर बढ़ा लिया और लेंस को मोटा कर दिया, ठीक है। तो आप ये नहीं कर सकते हैं कि आप बहुत पास एकदम आँख के करीब ला के कोई ऑब्जेक्ट को देखना चाहे तो ऐसा नहीं कि आप देख पाएंगे, ठीक है। आपको वहाँ पे ब्लर, धुंधला दिखना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब आप फोकल लेंथ को एक लिमिट, सर्टेन लिमिट तक ही डिक्रीज कर सकते हैं, ठीक है। देखिए आगे पढ़ेंगे तो और अच्छे से क्लियर होगा। लिखा है कि try to read a printed page by holding it very close to your eye. आप एक पेज पढ़ने की कोशिश कीजिए बहुत करीब लेकर, ठीक है। तो आपको हो सकता है इमेज तो दिखे लेकिन आप काफ़ी उसको ब्लर देख रहे होंगे और आपके आंखों पे काफ़ी दबाव पड़ रहा होगा, ठीक है। तो अगर आपको किसी भी ऑब्जेक्ट को कंफर्टेबली और डिस्टिंक्टिवली काफ़ी क्लियर अगर देखना है तो आपको कम से कम 25 सेंटीमीटर का दूरी पे उसको रखना पड़ेगा। You must hold it about 25 centimetre from the eye. ये नॉर्मल विजन वाले लोग के लिए है, ठीक है। जिनका आँख अगर हेल्दी है तो उनको अच्छे से पढ़ने के लिए कोई भी चीज़ को आंखों से 25 सेंटीमीटर दूरी तक रखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए, the minimum distance at which object can be seen most distinctively without strain is called least distance of distinct vision. और ये लीस्ट डिस्टेंस को हम लोग नियर पॉइंट भी कहते हैं आंखों का। अब ये क्या क्या बोला गया देखिए, ये कोई आँख है, मान लीजिए आँख का लेंस है, तो मिनिमम वो दूरी जहाँ से आप उस ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पाए बिना आंखों पे ज़्यादा जोर डाले, विदाउट स्ट्रेन, ठीक है। तो इस मिनिमम दूरी को क्या कहते हैं, least distance of distant distinct vision, ठीक है। और इसी लीस्ट डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, नियर पॉइंट ऑफ आई कहते हैं। तो अभी हम समझे कि हमारे नॉर्मल आंखों के लिए अगर हमें कोई भी चीज़ को क्लियरली और डिस्टिंक्टिवली देखना है तो उस ऑब्जेक्ट को मिनिमम कितना दूरी पे होना पड़ेगा, 25 सेंटीमीटर की दूरी पे होना पड़ेगा। ये Human Eye के लिए बात किया जा रहा है, ठीक है, नॉर्मल Human Eye के लिए। तो नॉर्मल Human Eye का जो नियर पॉइंट है वो बोल सकते हैं कितना है, 25 सेंटीमीटर है। कोई भी चीज़ को अगर हमने बिना स्ट्रेन के अगर देखना है, बिना आंखों पर जोर डाले देखना है, तो उसको कम से कम 25 सेंटीमीटर दूरी पे रखना पड़ेगा, ठीक है। तो इस 25 सेंटीमीटर को क्या बोलते हैं, नियर पॉइंट बोलते हैं, इसको आप याद कर लीजिए, ठीक है। चलिए एग्जाम में इसका डेफिनेशन भी पूछते हैं कि डिफाइन नियर पॉइंट, तो यहाँ से लिखना पड़ेगा, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। For a young adult with normal vision the near point is about 25 centimetre, समझ गए। चलिए फिर अगला पॉइंट है, the farthest point up to which the eye can see objects clearly is called far point of the eye. ये कोई आई है, आई का लेंस है मान लीजिए, और वो दूरी सबसे ज़्यादा दूरी तक जहाँ पे वो आई जो है उस ऑब्जेक्ट को क्लियरली और डिस्टिंक्टिवली देख पाए, उस सबसे दूरी वाले पॉइंट को क्या बोलते हैं, फार पॉइंट कहते हैं, ठीक है। तो Human Eye का फार पॉइंट कितना है बताइए, हम कितना दूर तक आराम से देख सकते हैं बिना आंखों पर जोर डाले, तो नॉर्मल आई के लिए वो क्या है, इन्फिनिटी है। हम बहुत दूर तक, बहुत दूर तक भी किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख सकते हैं, ये नॉर्मल आई के लिए बात किया जा रहा है, ठीक है। चलिए तो इस, तो Human Eye का फार पॉइंट कितना है, इन्फिनिटी है, समझे कि नहीं, इन्फिनिटी। चलिए इन्फिनिटी का मतलब होता है अनंत, जिसका कोई अंत ना हो। तो फिर आगे लिखा है कि you may note here that, note here a normal eye can see objects clearly that are between 25 centimetre and infinity. तो इसका मतलब है कोई अगर यहाँ पे अगर नॉर्मल आई है तो अगर उसको अगर क्लियरली देखना है तो ऑब्जेक्ट को कम से कम 25 सेंटीमीटर का दूरी पे होना पड़ेगा, और कहाँ तक हो सकता है वो इन्फिनिटी तक। इन दोनों पॉइंट्स का बीच में कोई भी ऑब्जेक्ट हो हम उसको क्लियरली देख पाएंगे, नॉर्मल आई क्लियरली देख पाएगा, ठीक है। चलिए फिर आगे कुछ लिखा है एक बीमारी के बारे में। देखिए समटाइम्स जो जैसे जैसे लोगों का जब एज बढ़ता है ना, तो हमारे आंखों का जो लेंस है वो थोड़ा दूधिया हो जाता है, मिल्की टाइप हो जाता है और क्लाउडी हो जाता है, ठीक है। तो इस कंडीशन को बोलते हैं कैटरैक्ट। तब वो लोगों को क्लियरली नहीं दिख पाता है, ठीक है। इससे क्या होता है कि पार्शियल या फिर कंप्लीट लॉस ऑफ विजन, लोग अंधे भी हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर, अगर प्रॉपर विजन अगर रेस्टोर करना है तो क्या करना पड़ेगा, कैटरैक्ट सर्जरी कराना पड़ता है, तब लोग ये बीमारी ठीक होता है, ठीक है। तो बस इसका कॉज है कि ये ओल्ड एज के साथ आता है, इसको आप याद रखेंगे। चलिए तो इतना ही चीज़ हमें इस टॉपिक में प्रिपेयर करना था, लेकिन इसके साथ साथ न्यूमेरिकल्स आता है, तो न्यूमेरिकल्स के लिए हम आपको कुछ चीज़ रिवाइज कराना चाहेंगे ताकि जब हम न्यूमेरिकल करें तो आपको ज़रा दिक्कत ना हो। लास्ट चैप्टर का ही कॉन्सेप्ट है। देखिए सबसे पहला बात, नंबर वन हम लोग इसके इस पे बात कर लेते हैं, लेंस फार्मूला। लास्ट चैप्टर में हमने लेंस फार्मूला पढ़ा था, याद है आपको? बोलिए अगर याद है तो। तो अगर आप बोल रहे हैं one by V minus one by U equal to one by F, तो आप बिल्कुल राइट है, इसी को बोलते हैं लेंस फार्मूला। ठीक है, ये पहला बात हुआ। दूसरा बात हम यहाँ पे देख लेते हैं पावर का फार्मूला। पावर का फार्मूला होता है इनवर्स ऑफ फोकल लेंथ। ठीक है, ये हमने पावर का फार्मूला पढ़ रखा है लास्ट चैप्टर में। फिर पावर का जो यूनिट होता है वो क्या होता है, डायोप्टर, कैपिटल डी से डिनोट करते हैं, और फोकल लेंथ को यहाँ पे हम मेजर करते हैं मीटर में ऑलवेज। ठीक है, चलिए, तो ये दो फॉर्मूला आपको याद रखना है। और तीसरा चीज़ है साइन के बारे में। साइन याद है कुछ? चलिए, तो दो चीज़ है, एक है कॉन्वेक्स लेंस और एक है कॉन्केव लेंस। तो कॉन्वेक्स लेंस का जो एफ होता है ना, कॉन्वेक्स लेंस का जो फोकल लेंथ होता है वो हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है। याद कर लेंगे इसको, लास्ट चैप्टर में पढ़ाए थे। और कॉनकेव लेंस का जो फोकल लेंथ होता है वो क्या होता है, नेगेटिव होता है, और हमेशा। ठीक है, इसको आप याद कर लीजिएगा। और फिर इसके बाद है तो जो लाइन, जो साइन जो है, जो साइन एफ का होगा वही साइन पी का भी होगा इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो अगर फोकल लेंथ पॉजिटिव है तो पावर भी क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। यानी किसी का पावर अगर कहीं लिखा हुआ है प्लस टू पॉइंट जीरो डायोप्टर, तो पावर पॉजिटिव है, इससे आप समझ गए कि वो कौन सा लेंस है, वो लेंस है कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है, चलिए, तो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ भी पॉजिटिव होता है और पावर भी जो है वो पॉजिटिव होता है साइन। ठीक है, और कॉन्केव लेंस का फोकल लेंथ नेगेटिव है, इसका मतलब पावर भी जो है वो क्या होगा, नेगेटिव होगा। समझे कि नहीं? तो ये पूरा आप नोट करके रख लीजिए, ये याद रखना है। देखने में ईजी लग रहा है लेकिन एग्जाम टाइम में ये आपको अच्छा खासा कंफ्यूज करेगा। इतना बात समझे? और इसके साथ साथ एक चीज़ आप और भी याद रखेंगे, जब भी हम न्यूमेरिकल्स करेंगे तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो होता है ना यू, उसको हम हमेशा नेगेटिव लेते हैं, क्योंकि ऑब्जेक्ट को हम इसी साइड रख रहे होते हैं। जब डायग्राम बनाते थे तो ऑब्जेक्ट इसी साइड रखते थे, तो यू हमेशा क्या होता है, नेगेटिव होता है। ठीक है, चलिए इतना बात हम समझे। फिर इसके अलावा अभी हमने यहाँ पे दो पॉइंट याद रखा है। नंबर वन, जो फार पॉइंट है, far point of normal eye कितना होता है बताइए, तो ये होता है इन्फिनिटी। और near point of hum, normal human eye क्या होगा, वो होगा 25 सेंटीमीटर। इस बात को याद रखेंगे। ठीक है, और ये भी याद रखें कि वन बाई इन्फिनिटी क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, सेंटीमीटर को मीटर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो 100 से डिवाइड करके 25 बाई हंड्रेड ये हो गया मीटर। ठीक है, इतना बात समझे। चलिए, तो अभी हम इसके ऊपर एक न्यूमेरिकल देते हैं आपको, आप करने का कोशिश कीजिएगा।
क्वेश्चन इस टाइप से है, calculate the maximum power of accommodation of a person having normal vision. एक पर्सन का नॉर्मल विजन है तो उसका मैक्सिमम पावर ऑफ accommodation निकालिए। तो अभी हम देखें कि पावर का फॉर्मूला क्या होता है, P equal to one by F होता है। तो ये हमें हमसे क्वेश्चन में पूछा है मैक्सिमम पावर निकालने, तो ये पावर मैक्सिमम कब होगा, जब ये फोकल लेंथ मिनिमम होगा, है कि नहीं, क्योंकि ये रेसिप्रोकल है, फोकल लेंथ का उल्टा है, ठीक है। फोकल लेंथ जितना कम होगा पावर उतना ज़्यादा होगा, ठीक है। तो फोकल लेंथ हमें पता है नॉर्मल विजन का मिनिमम फोकल लेंथ क्या होता है, हम मिनिमम कितना दूरी तक देख सकते हैं क्लियरली, तो नियर पॉइंट है हमारा 25 सेंटीमीटर, है कि नहीं। तो यहाँ पे 25 सेंटीमीटर हम पुट करेंगे वन बाई पच्चीस, लेकिन ये हमें पता है ये फोकल जो है, फोकल लेंथ जो है वो मीटर में होता है, तो पच्चीस बाई हंड्रेड, ठीक है, मीटर में कर दिए, तो ये हंड्रेड बाई पच्चीस हो गया, यानी ये कितना आ गया सॉल्व करने से 4, और पावर का यूनिट होता है डायोप्टर। और आंखों का जो लेंस होता है वो क्या होता है, कॉन्वेक्स लेंस होता है, मतलब इसका फोकल लेंथ भी पॉजिटिव, तो यहाँ इसलिए यहाँ पे पच-, प्लस पच्चीस है, ठीक है, कुछ साइन नहीं है तो पॉजिटिव ही है, और पावर भी हमारा आया प्लस फोर डायोप्टर, ठीक है। तो यही है maximum power of accommodation of norm-, uh, normal vision, ठीक है, प्लस फोर डायोप्टर। याद रखेंगे, इस टाइप का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि इस चैप्टर के ऊपर जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको एक जगह पे चाहिए तो आपको पता ही है कहाँ पे जाना है। आप सीधा मेरे वेबसाइट पर जाएंगे, W W W dot C B S E guidance web dot com पर जाएंगे, क्लास 10 वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे और वहाँ पे चैप्टर का नाम पे क्लिक करके आप देख लेंगे सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, क्योंकि अगर आप इस चैप्टर को अच्छे से समझे रहेंगे तो वो क्वेश्चन आंसर प्रिपेयर करना कोई बहुत बड़ा बात नहीं आपके लिए, ठीक है। तो पहले वीडियो को देख लीजिए, फिर एक बार उस क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लीजिएगा, काफ़ी होगा आपके एग्जाम के लिए। चलिए, तो ये टॉपिक एंड हुआ पावर ऑफ accommodation. आगे फिर यहाँ पे और एक है डू you know, इसमें देखते हैं क्या लिखा हुआ है। इसमें क्वेश्चन पूछा गया कि हमारे पास दो आँख क्यों है विजन के लिए, एक आँख क्यों नहीं है हमारे पास। तो दो आँख से बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलता है हमको, ठीक है। तो कौन सा कौन सा एडवांटेज है हम सिर्फ अंडरलाइन कर रखे हैं, काम का बात सिर्फ देख लेते हैं, ठीक है। जब हमारे पास दो आँख होता है तो हमारे पास wider, wider field of view हमें देखने को मिलता है। अगर हमारे पास सिर्फ एक आँख होता ना तो हम सिर्फ 150 डिग्री तक ही देख पाते। मतलब ये अगर मान लीजिए आपका सिर है और आपके पास अगर सिर्फ एक आँख है यहाँ पे बीच में, तो आप सिर्फ सामने का 150 डिग्री तक ही, ये जो एंगल है वो 150 डिग्री तक ही देख पाते, ठीक है। लेकिन अब हमारे पास दो आँख है, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, तो हम लगभग 180 डिग्री तक, ये पूरा 180 डिग्री तक देख पाते हैं। फिर तो फील्ड ऑफ व्यू जो है वो काफ़ी वाइड हो जाता है दो आंखों का होने से, ठीक है। ये पहला एडवांटेज। दूसरा एडवांटेज ये है the ability to detect faint objects. तो कोई ऑब्जेक्ट काफ़ी दूर है, धुंधला धुंधला दिख रहा है, तो एक आंख से तो दिखेगा ही नहीं, दो आंख रहने से वो फेंट ऑब्जेक्ट भी हम अच्छे से डिटेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। और तीसरा जो है वो स्टीरियोऑप्सिस से रिलेटेड है, तीसरा एडवांटेज। अगर हम एक आंख से देखें ना आप, तो आप जो डेप्थ का जो नॉलेज है वो नहीं ले पाएंगे।
किसी भी चीज़ का गहराई कितना है, हाइट का जो डायमेंशन है वो चीज़ आप ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे अगर आप, अगर आपके पास सिर्फ एक आँख है तो। अगर आपके पास दो आँख है तो आप थ्री डी डायमेंशन जो है डेप्थ का वो ले पाएंगे, ठीक है। कोई भी चीज़ गहराई, कितना गहराई अगर मापना है किसी चीज़ का तो हम दो आंखों से ही माप सकते हैं। अगर हम एक आंख से देखें तो उस चीज़ का गहराई नहीं माप पाएंगे, ठीक है। तो ये सब एडवांटेजेस है दो आँख होने का। चलिए चलिए अब आते हैं अगले टॉपिक पे, defects of vision and their correction. इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले उम्मीद करते हैं आप थक गए होंगे, हम भी थोड़ा थक गए हैं।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
एक ब्रेक लेते हैं जल्दी से और उसके बाद इस टॉपिक को कवर करते हैं, ठीक है। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं दूसरे टॉपिक को। दूसरा टॉपिक है defects of vision and their correction. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है इस टॉपिक से, ठीक है, और न्यूमेरिकल्स भी आता है यहाँ से। तो देखिए कभी-कभी क्या होता है कि आइज़ जो है वो धीरे-धीरे अपना पावर ऑफ accommodation को लूज़ करने लग जाता है। पावर ऑफ accommodation यानी अलग-अलग डिस्टेंस में ऑब्जेक्ट्स को देख पाने का जो कैपेसिटी है आंखों का वो लूज़ होने लगता है, ठीक है। तो ऐसे केसेस में क्या होता है कि उस इंसान को कोई ऑब्जेक्ट क्लियरली और आराम से नहीं देख पाता है, ठीक है। उसको क्या होता है, हर चीज़ ब्लर, धुंधला दिखने लग जाता है, ठीक है। तो वही यहाँ पे लिखा है कि there are mainly three common refractive defects of vision. Mainly तीन टाइप का डिफेक्ट लोगों में होता है, तीनों का नाम है। सबसे पहले वाले का नाम है Myopia, इसको हम लोग नियर साइटेडनेस भी बोलते हैं। दूसरे वाले का नाम है Hypermetropia, इसको हम लोग फार साइटेडनेस भी बोलते हैं। और तीसरा है Presbyopia, ठीक है। लेकिन खुशी का बात यह है कि तीनों ही डिफेक्ट को हम लोग सूटेबल स्फेरिकल लेंस का यूज़ करके इस डिफेक्ट को करेक्ट कर सकते हैं, मतलब चश्मा पहन के हम लोग क्लियरली देख सकते हैं, ठीक है। चलिए एक एक करके सबको डिस्कस करते हैं डिटेल में। सबसे पहला स्टार्ट करते हैं Myopia को। Myopia को हम लोग नियर साइटेडनेस भी कहते हैं, पहला बात आप इसको याद कर लीजिए, ठीक है। नियर साइटेडनेस मतलब आपको करीब का अच्छे से दिखने लगता है, तो करीब का अच्छे से दिख रहा है इसका मतलब आपको दूर का क्लियर नहीं दिखता है, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा है कि a person with myopia can see nearby objects clearly, पास के ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख सकता है, but can not see distant objects distinctly, दूर के ऑब्जेक्ट को वो, अ, क्लियरली नहीं देख पाता है, ठीक है। ये दो वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे डिस्टेंट है और यहाँ पे डिस्टिंक्ट है, ठीक है। चलिए फिर अगला पॉइंट इसमें लिखा है a person with this defect has the far point nearer than an infinity. हमने अभी पिछले सेक्शन में पढ़ा था कि अगर किसी का नॉर्मल विजन है, यानी कोई अगर डिफेक्ट नहीं है, अगर हेल्दी आई है, तो उसका फार पॉइंट क्या होता है, कहाँ तक वो क्लियरली दिख सकता है दूर का, तो इन्फिनिटी तक, कितना भी दूर तक वो क्लियरली देख सकता है, ठीक है। लेकिन ऐसा इंसान जिसको Myopia हुआ है या फिर नियर साइटेडनेस भी जिसको हुआ है, उसका जो फार पॉइंट है वो इन्फिनिटी नहीं होता, इन्फिनिटी से करीब होता है, ठीक है। पूरा दूर तक वो क्लियरली नहीं, नहीं देख सकता है, ठीक है।
तो such a person may see clearly up to a distance of a few metres, कुछ ही मीटर्स तक वो क्लियरली देख सकता है, ठीक है। तो in a myopic eye the image of distant object is formed in front of the retina. इस लाइन को समझने से पहले पहले हम ये डायग्राम समझते हैं। देखिए इस डाय-, देखिए डायग्राम आता है आपको एग्जाम में बनाने के लिए, तो डायग्राम कैसे बनाएंगे, सबसे पहले आप ये आई बॉल का स्ट्रक्चर देख लीजिए, ऐसे करके गोला करना है और फिर यहाँ पे आपको बल्ज ऐसे फुला देना है, ठीक है, आँख रिप्रेजेंट करने के लिए, और आपको सिर्फ लेंस बनाना है यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक मा-, मायोपिक आई है। मायोपिक आई, मायोपिक आई जो है वो क्या करता है, कुछ ही मीटर्स तक की दूरी को क्लियरली देख सकता है। ये मान लीजिए कोई दूर का एक ऑब्जेक्ट है और इसका अगर इमेज बन रहा है, यहाँ से रे आ रहा है, लेंस में रिफ्रैक्ट हुआ, बेंड हुआ और इसका इमेज रेटिना पे ऐसे करके दो रे यहाँ पे मिल रहे हैं। तीसरा रे हमें पता है कि अगर ऑप्टिकल सेंटर बीचों बीच से गुजर रहा है तो वो मुड़ता नहीं है, वो सीधा ही निकल जाता है, ठीक है। तो ऐसे करके तीनों रे यहाँ पे मिल रहे हैं, मतलब इमेज जो है वो रेटिना पे बन रहा है और उस ऑब्जेक्ट को और उस मतलब ह्यूमन को, इंसान को वो इमेज के लिए, वो ऑब्जेक्ट क्लियरली दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे इमेज एकदम रेटिना पे बन रहा है। कोई भी ऑब्जेक्ट, यहाँ पे ऑब्जेक्ट ओ है, ये क्लियरली दिख रहा है, इसका मतलब क्या है कि इसका इमेज जो है वो एकदम रेटिना पे बन रहा है। जब क्या होता है वो अब यहाँ पे इस लाइन पे आइए कि जब, अ, in a myopic eye the image of distant object, काफ़ी दूर वाले ऑब्जेक्ट का अगर रे आ रहा है किसी मायोपिक आई में, तो उसका जो इमेज है ना, तो वो रेटिना के फ्रंट में बन जाता है। डिस्टेंट ऑब्जेक्ट है मतलब जो लाइट रे है काफ़ी दूर से कैसा आता है, पैरेलल रेज के रूप में आता है। ये सब पिछले चैप्टर का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, आपको याद होगा उम्मीद करते हैं। तो देखिए एक डिस्टेंट ऑब्जेक्ट है यहाँ पे ओ डैश करके रिप्रेजेंट किया हुआ है, यहाँ से अगर लाइट रे आ रहा है तो वो पैरेलल रेज में आता है और यहाँ पे रिफ्रैक्ट होने के बाद वो रेटिना पे नहीं मिलता है, तीनों ही रे रिफ्रैक्ट होके पहले रेटिना से पहले ही मिल जाते हैं। वही बात यहाँ पे लिखा है कि मायोपिक आई में जो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट का जो इमेज है ना, वो कहाँ पे बनता है, in front of the retina, retina के ठीक पहले बन जाता है, ठीक है। और रेटिना पे इमेज नहीं बना, इसका मतलब इस, इस इंसान को कैसा दिखेगा, वो ब्लर दिखेगा, धुंधला दिखने लगेगा, ठीक है। तो ये डिफेक्ट समझ में आया आपको। चलिए फिर आगे पढ़ते हैं, इस डिफेक्ट होने का रीज़न क्या है। तो दिस डिफेक्ट में अराइज ड्यू टू, दो रीज़न से हो सकता है ऐसा डिफेक्ट। पहला, excessive curvature of the eye lens, क्या तो ये आई लेंस ज़्यादा ही कर्व हो गया है, ज़्यादा ही मोटा हो गया है, ठीक है, जिस वजह से इसका फोकल लेंथ डिक्रीज हो गया और ये सबको जल्दी ही बेंड करके यहाँ पे मिला दे रहा है, ये पहला रीज़न हो गया, ठीक है। और दूसरा रीज़न है elongation of the eye ball, क्या तो अब उस इंसान का आई बॉल बड़ा हो गया है, ठीक है, जिसके कारण रेटिना पे इमेज ना बन के उससे पहले ही बन जा रहा है। समझे, दो रीज़न इसका बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, सारा लाइन से इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो इस डिफेक्ट, ये डिफेक्ट में होता क्या है, सबसे पहले बात हम क्या जाने कि इसका फार पॉइंट जो है वो इन्फिनिटी से पहले होता है, ठीक है।
जब इन्फिनिटी से यानी डिस्टेंट ऑब्जेक्ट से जब रेज आता है तो उसका इमेज जो है वो रेटिना से पहले ही बन जाता है। इसका रीज़न क्या जाना हमने, क्या तो, अ, लेंस का कर्वेचर ज़्यादा हो गया या फिर आई बॉल का इलोंगेशन बड़ा हो गया आई बॉल, तभी ये पहले बन जा रहा है, ठीक है। ये दो रीज़न हो सकता है इस ये डिफेक्ट होने का। अब आता था इसको करेक्ट कैसे करें, अगर ये बीमारी किसी को हो गया तो कैसा लेंस उसको पहन, पहनना पड़ेगा। देखिए, this defect can be corrected by using a concave lens of suitable power. बहुत इंपॉर्टेंट ये डिफेक्ट, यानी इस डिफेक्ट का नाम क्या है, Myopia. दूसरे, इसको दूसरे तरीके से क्या भी बोलते हैं हम लोग, क्या लिख दिए हम, Myopia. इसको हम लोग नियर साइटेडनेस भी बोलते हैं, ठीक है। तो इस डिफेक्ट को करेक्ट करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, कॉनकेव लेंस को यूज़ करते हैं। देखिए यहाँ पे ये आँख है और ये चश्मा का कॉनकेव लेंस यहाँ पे बनाया गया है। अगर ठीक आँख से पहले अगर यहाँ पे कॉनकेव लेंस है तो देखिए क्या होता है उस समय में, अगर कोई डिस्टेंट ऑब्जेक्ट का अगर रेज आ रहा है यहाँ पे, ठीक है, वहाँ से अगर लाइट आ रहा है, हम लोग देखते कैसे हैं, कोई भी चीज़ पे लाइट रे पड़ता है और वो रिफ्लेक्ट होकर हमारे आंखों में पहुँचता है तभी तो हम देख पाते हैं, मतलब उस ऑब्जेक्ट से लाइट आता है तभी तो हम उस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। तो वही लाइट का रेज यहाँ पे बनाया हुआ है, ठीक है। तो उस ऑब्जेक्ट से लाइट आ रहा है, डिस्टेंट ऑब्जेक्ट से पैरेलल रेज आ रहा है, देखिए यहाँ पे। तो ये कॉन्केव लेंस क्या कर रहा है, हमें, हमें पता है कि कॉन्केव लेंस को डाइवर्जिंग लेंस भी कहते हैं। इसका काम ही होता है कि लाइट को थोड़ा फैला देता है ये लाइट रेज को। तो ये क्या कर दिया, इसको फैला दिया, समझे कि नहीं। मतलब ये अगर कॉन्केव लेंस है, अगर यहाँ पे कोई रे आ रहा है तो ये इसको उधर ऊपर की तरफ बेंड करता है, इधर नीचे की तरफ, ऐसा फैला देता है, डाइवर्ज कर देता है, है कि नहीं। तो वही यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डाइवर्जन दिखाया गया ये दोनों रे का, ठीक है। डाइवर्जन होने के बाद जब ये लेंस से गुजरेगा तब यहाँ पे वो ये लेंस जितना बेंड करेगा ऑटोमेटिक वो उसका इमेज जो है कहाँ पे जाके बनेगा, रेटिना पे बनेगा, समझे। तो इस तरीके से, अ, Myopia को हम लोग कॉन्केव लेंस का यूज़ करके करेक्ट करते हैं। तो ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। तीनों ही डायग्राम इंपॉर्टेंट है, उसमें से ये और ये एग्जाम में बनाने के लिए आता है। अभी बताएंगे क्वेश्चन कैसा आएगा, फिलहाल आप इसको समझिए। और यहाँ पे ये क्या दिखाया हुआ है, मतलब अगर कोई आप पास का भी ऑब्जेक्ट अगर देख रहे हैं तो वहाँ से भी रेज जो आएगा वो कुछ इसी तरीके से, अ, रिफ्रैक्ट होके और इमेज उसका रेटिना पे बनेगा, ठीक है। चलिए आगे पढ़ते हैं, फिर आगे देखते हैं। This is illustrated in figure 11.2 का सी। इस सी में दिखाया गया ये करेक्शन वाला डायग्राम है, ठीक है। एग्जाम में डायरेक्ट आता है करेक्शन वाला डायग्राम बना के दिखाओ, अभी बता-, बताएंगे वो क्वेश्चन। तो a concave lens of suitable power will bring the image back on the retina and thus the defect is corrected. जैसे ही रेटिना पे इमेज बन गया, ये डिफेक्ट करेक्ट हो गया, उस इंसान को ये ऑब्जेक्ट अब क्लियरली दिखने लगेगा, दूर का भी ऑब्जेक्ट, ठीक है। चलिए तो इतना पढ़ा हमने। अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन देते हैं आपको, ये क्वेश्चन कीजिएगा तो आपको काफ़ी चीज़ क्लियर होगा। ये क्वेश्चन देखिए, लिखा हुआ है कि a 14 year old student is not able to see clearly the questions written on the black board at a distance of 5 metre from him. एक 14 साल का स्टूडेंट है, उसको ब्लैक बोर्ड में लिखा हुआ जो क्वेश्चन है वो दिखता नहीं है क्लियरली, ठीक है। ब्लैक बोर्ड कितने दूरी पे है? 5 मीटर की दूरी पे है, समझे इतना। तो इसके ऊपर क्वेश्चन है पहला कि name the defect of vision he is suffering from. ये कौन सा डिफेक्ट से सफ़र कर रहा है? तो इसका दूर का ऑब्जेक्ट नहीं दिख रहा है इसको, है कि नहीं? तो इसका डिफेक्ट का नाम हो गया Myopia या फिर नियर साइटेडनेस, समझे। एक मार्क्स आपको मिल गया। दूसरे क्वेश्चन में बोला गया है draw the diagram to show this defect. इस डिफेक्ट को दिखाने के लिए आप डायग्राम बनाइए। तो कौन सा डायग्राम बनाएंगे आप इस तीनों में से? तो डिफेक्ट इसमें ये दिखाया जा रहा है मायोपिक आई में, इसमें डिफेक्ट दिख रहा है, ठीक है। तो आप ये सिर्फ डायग्राम बना देंगे, ठीक है। बी का आंसर ये हो गया। तीसरे क्वेश्चन में पूछा गया कि name the type of lens use to correct this defect. किस लेंस से इसको करेक्ट कर सकते हैं? तो कॉन्केव लेंस, ठीक है। फिर डी में पूछा गया है name two possible causes of this defect. दो कॉज बताइए, तो excessive curvature of eye lens या और दूसरा हो जाएगा elongation of the eye ball, ठीक है। डी हो गया। अब ई में बोला गया है draw the diagram to show the defect, to show how this defect can be corrected. इस डिफेक्ट को करेक्ट कैसे करेंगे उसके लिए डायग्राम बनाइए। तो आपको ये जो सी वाला डायग्राम है ये आपको बना देना है, समझे कि नहीं? देखिए इस टाइप से क्वेश्चन आता है। चलिए, तो ये डायग्राम बनाना आप समझ गए, इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। अभी वीडियो को पॉज करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कि सबसे पहले ये बनाने का तरीका तो आप समझ ही गए। देखिए आपका बनाने का तरीका ऐसा होना चाहिए, सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक ऐसा करके आई बॉल आप चाहे तो बाद में भी बना सकते हैं, और यहाँ पे हमारा लेंस है, ठीक है। और लेंस से पहले हमारा क्या है, कॉन्केव लेंस है यहाँ पे, ठीक है। स्केल पेंसिल से आप बनाएंगे, फिर यहाँ से आप पैरेलल पैरेलल रेस गुजारिए यहाँ पे, फिर ये लेंस क्या करेगा, बीच से आप बेंड करेंगे, ठीक है, इसको डाइवर्स कर देगा थोड़ा, और फिर ये कॉन्वेक्स लेंस फिर इसको कन्वर्स कर देगा रेटिना पे, है कि नहीं, कुछ इस टाइप से। और बीच में अगर कोई यहाँ का भी ऑब्जेक्ट है तो उसका भी कुछ इसी तरीके से अंजाम निकलेगा। आप इसके साथ इसको मिला देंगे, ठीक है, और इसका डायरेक्शन दिखा देंगे यहाँ पे। बहुत लोग तीन रे भी बनाते हैं, एक रे बीच से गुजारेंगे, वो कहीं भी बेंड नहीं होगा, सीधा यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। इस तरीके से आप डायग्राम बनाएंगे इसका, इसको आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा एक बार बना के। चलिए अब इसके ऊपर काफ़ी अच्छा अच्छा न्यूमेरिकल भी बनता है, लेकिन हम पहले थ्योरी कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद एक ही बार न्यूमेरिकल्स पे आएंगे, ठीक है। चलिए ये अब आते हैं दूसरे डिफेक्ट पे। दूसरा डिफेक्ट है Hypermetropia. Hypermetropia को हम लोग फार साइटेड साइटेडनेस भी कहते हैं, नाम से ही समझ पा रहे हैं, फार साइटेडनेस मतलब आपको दूर का क्लियर दिखता है, पास का नहीं दिखता है, ठीक है।
A person with hypermetropia can see distant objects clearly but not, uh, but can not see nearby objects distinctly. Clear है यहाँ तक? चलिए, तो इसका मतलब है कि इस पर्सन का जो नियर पॉइंट है वो further, farther away from the normal near point 25 centimetre. अगर कोई, कोई इंसान का नॉर्मल विजन है तो वो 25 सेंटीमीटर दूरी तक देख सकता है, ठीक है। तो इस इंसान को पास का नहीं दिखता है, मतलब 25 सेंटीमीटर से दूर पे अगर आप कहीं पर रखेंगे कोई ऑब्जेक्ट को तो ये देख पाएगा। 25 सेंटीमीटर पर रखेंगे तो इस इंसान को नहीं दिखेगा, क्योंकि इसको पास का ही क्लियर नहीं दिखता है, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे लिखा है कि such a person has to keep a reading material much beyond 25 centimetre from the eye for comfortable reading. ऐसे इंसान को अगर पास का ऑब्जेक्ट क्लियरली दिखना है तो उसको 25 सेंटीमीटर से दूर रखना पड़ेगा, तभी वो क्लियरली देख पाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि जो लाइट रेज है पास वाले ऑब्जेक्ट से वो कहाँ पे फोकस होता है, at a point behind the retina. यहाँ पे जो इमेज बनता है पास वाले ऑब्जेक्ट का वो रेटिना के बाद बनता है। आप डायग्राम से समझिए, ये एक डायग्राम है near point of hypometric eye, hypo, hypermet, hypermetropic eye. देखिए इसमें होता क्या है, ये है नॉर्मल नियर पॉइंट, ठीक है। तो Hypermetropia जिसको हुआ है उसके लिए यहाँ पे देखना तो पॉसिबल नहीं है, वो यहाँ पे ऑब्जेक्ट को रखता है तब इसका इमेज क्लियर जाकर रेटिना पे बनता है, तब वो क्लियरली देख पाता है, ठीक है। अगर उस ऑब्जेक्ट, अगर वो यहाँ का ऑब्जेक्ट को देखने का कोशिश करेगा, अगर लाइट रे यहाँ से आ रहा है तब क्या होता है उस केस में कि ये यहाँ से दो रे गया, दोनों को, आ, कन्वर्स करके वो दोनों रे कहाँ पे मिलते हैं, रेटिना के बाहर मिलते हैं। वो यहाँ पे लिखा है at a point behind the retina, पास वाले ऑब्जेक्ट का जो इमेज है रेटिना के बाद बनता है, ठीक है। इसलिए इसको यहाँ पे कैसा दिखेगा, ब्लर दिखेगा, क्लियर नहीं दिखेगा। क्लियर दिखने के लिए इमेज रेटिना पे ही बनना चाहिए, ठीक है। तो वही यहाँ पे लिखा है। समझे ये डायग्राम कैसे बनाना है आपको। चलिए अब इसका कॉज पता कर लेते हैं, कॉज क्या हुआ है। कॉज ठीक उल्टा हो जाएगा Myopia का। This defect arises because number one, the focal length of the eye lens is too long. क्या तो फोकल लेंथ बहुत ज़्यादा हो गया, इसका फोकल लेंथ इतना है तो दूर पे जाके मिल रहा है, ठीक है, मतलब कर्वेचर कम है इस लेंस का। या फिर दूसरा रीज़न हो सकता है कि आई बॉल जो है वो टू स्मॉल हो गया, आई बॉल ही छोटा हो जाए तभी ये इमेज बाहर जाके बन रहा है, समझ रहे हैं, ये दो रीज़न इसका। चलिए अब बात आता है इसको करेक्ट कैसे करें, ठीक है। ये बीमारी हो गया, आप इसको करेक्ट कैसे करें, तो इसको करेक्ट करने के लिए आपको कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करना पड़ेगा। Myopia में कौन सा लेंस यूज़ कर रहे थे, कॉन्केव, ठीक है। यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं convex lens of appropriate power या फिर सुइटेबल पावर, ठीक है। करेक्ट करने का डायग्राम 11.3 का सी में दिखाया हुआ है, देखिए। अब होता क्या है कि अब मान लीजिए ये पास वाला ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इसको हमें देखना है क्लियरली, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लेंस लगा दिया। तो लेंस लगाते ही ये लेंस क्या करता है, इस दोनों रे को, ये रे यहाँ से एक लाइट आया, यहाँ से एक लाइट आया, तो दोनों ही रे को बेंड कर देगा थोड़ा, ठीक है। बेंड किया यहाँ पे, और ये आँख का लेंस है, ये उसको और बेंड कर देगा। तो दो बार बेंडिंग का वजह से ये जो है रेटिना पे आके मिल जाएगा, समझे। इस पहले क्या होता था कि एक ही बार बेंड रहा था, ज़्यादा बेंड नहीं कर पा रहा था, बोल के बाहर मिल रहा था। अब ये भी बेंड कर रहा है, ये भी बेंड कर रहा है, दोनों मिला के यहाँ पे रेटिना पे फोकस करवा दे रहे हैं इमेज को, समझे कि नहीं। और जो दूर वाला ऑब्जेक्ट है वहाँ से तो क्लियर वो ऐसा ही काम कर देगा वो, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है, समझे कि नहीं ये पूरा बात। आपको यहाँ से याद क्या रखना है, इसका मीनिंग क्या होता है Hypermetropia का, ठीक है। इसका जो नियर पॉइंट है वो 25 सेंटीमीटर के बियॉन्ड होता है, ज़्यादा होता है 25 सेंटीमीटर से, ठीक है। अगर आप यहाँ पे ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो क्लियरली नहीं देख पाएगा, क्योंकि इमेज कहाँ पे बन रहा है, beyond the retina, behind the retina, ठीक है। कॉज हमने देख लिया, दो कॉज क्या हो सकता है, क्या तो फोकल लेंथ ज़्यादा हो गया या फिर आई बॉल शॉर्ट हो गया, स्मॉल हो गया, ठीक है। इस डिफेक्ट को करेक्ट कैसे करते हैं, तो कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ करके करेक्ट करते हैं, ठीक है। और करेक्ट करने का डायग्राम ये है, समझे। तो ये डायग्राम भी, ये डायग्राम भी आप तैयार रखेंगे, इसको भी तैयार रखेंगे, ठीक है। ज़्यादातर एग्जाम में यही दोनों पूछते हैं, और इन दोनों में से भी सबसे ज़्यादा ये पूछते हैं कि करेक्ट कैसे किया जाता है, करेक्ट करने का डायग्राम बनाने बोलेंगे, ठीक है। चलिए इतना क्लियर हुआ। अब आ जाते हैं तीसरे डिफेक्ट पे। तीसरा डिफेक्ट है Presbyopia. ये क्या होता है देखिए, इसमें लिखा है कि the power of accommodation of the eye usually decreases with ageing. जैसे जैसे उम्र बढ़ता है वैसे वैसे आई का जो पावर ऑफ accommodation है वो डिक्रीज होता है, ठीक है। For most people the near point gradually recedes away. ज़्यादातर लोगों के लिए जो नियर पॉइंट है, नियर पॉइंट हमें पता है नॉर्मल विजन के लिए कितना होता है, 25 सेंटीमीटर। 25 सेंटीमीटर कम से कम दूरी तक हम क्लियरली देख सकते हैं। लेकिन जो इंसान को Presbyopia हो गया उसको लिए 25 सेंटीमीटर तक भी देखना मुश्किल हो जाता है, वो और दूर रखना चाहेगा उसको, 30 सेंटीमीटर 40 सेंटीमीटर पर रखेगा तब वो क्लियरली देख पाएगा। तो वो यहाँ पे लिखा है कि ऐसे इंसान का जो नियर पॉइंट है वो धीरे धीरे और आगे बढ़ता चला जाता है, ठीक है। They find it difficult to see nearby objects comfortably and distinctly without corrective eye glass. तो वो पास के ऑब्जेक्ट को क्लियरली नहीं देख पाते हैं, ठीक है, बिना आई ग्लास के। तो इसी डिफेक्ट को प्रेस बायो प्रेस बायोपिया कहते हैं। अब आपके मन में ये डाउट आ रहा होगा कि इसमें भी पास के ऑब्जेक्ट को क्लियरली नहीं देख पा रहे थे Hypermetropia में, और Presbyopia में भी पास के ऑब्जेक्ट को क्लियरली नहीं देख पा रहे, तो दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस यही है कि कॉज में डिफरेंस है, ठीक है। ये जो Presbyopia है इसका होने का कॉज क्या है, मेन कॉज है एजिंग, और ये जो Hypermetropia था इसका कॉज ये दो था, ठीक है। इसके साथ साथ Presbyopia में एक और चीज़ देखने को मिलता है, वो चीज़ क्या है देखिए, उससे पहले यहाँ पे Presbyopia होने का रीज़न बताया गया है। देखिए इसमें लिखा है कि it arises due to gradual weakening of the ciliary muscles and diminishing flexibility of the eye lens. ये दो रीज़न है प्रेस बायो होने, होने का। हमने, हमें पता है कि एजिंग के साथ तो होता है, लेकिन एजिंग के साथ एग्जैक्टली क्या होता है तो ये चीज़ होता है। क्या तो आपका जो सिलियरी मसल्स है, याद है ना सिलियरी मसल्स जो लेंस को होल्ड करके रखा हुआ होता है, ठीक है, ऊपर में और नीचे में, क्या तो ये सिलियरी मसल्स धीरे धीरे कमज़ोर पड़ गए हैं तो इससे ये लेंस को प्रेस नहीं कर पाते और लेंस का कर्वेचर चेंज नहीं कर पाते हैं, ठीक है, तो लेंस का पावर ऑफ accommodation कम जाता है। तो क्या तो सिलियरी मसल्स कमज़ोर हो जाए तो ये बीमारी होता है, या फिर diminishing flexibility of the eye lens, eye lens का फ्लेक्सिबिलिटी कम जाता है, ठीक है, तो ये बीमारी होता है। तो एजिंग के, एजिंग से ही रिलेटेड है ये दोनों, ठीक है। चलिए, तो अभी हम बात कर रहे थे कि Presbyopia में जो पास का ऑब्जेक्ट है वो तो क्लियरली दिखता ही नहीं है, और साथ ही साथ कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वो पर्सन जो है Myopia और Hypermetropia दोनों से ही सफ़र करे, मतलब उसको पास का भी नहीं दिखे और दूर का भी नहीं दिखे, ठीक है, ऐसा भी होता है Presbyopia में। तो ऐसे लोगों का बीमारी ठीक करने के लिए कैसा लेंस यूज़ करना पड़ता है, बाईफोकल लेंस यूज़ करना होता है। A common type of bifocal lens consist of both concave and convex lens. Bifocal lens क्या होता है, वो कॉन्केव भी होता है कॉन्वेक्स भी होता है, मतलब लेंस का डिजाइन कुछ इस टाइप से होगा, एक तरफ से कॉन्केव और दूसरे तरफ से कॉन्वेक्स, ठीक है, ऐसा टाइप का होगा वो। The upper portion consist of concave lens, ऊपर वाला पोर्शन कॉन्केव लेंस होता है जिससे कि डिस्टेंट विजन क्लियर हो जाता है, और जो लोअर पार्ट है, ये लोअर पार्ट वो कॉन्वेक्स लेंस से बना होता है जिससे कि नियर विजन क्लियर हो जाता है, ठीक है। और आजकल के डे, आज के डेज में टेक्नोलॉजी के नए नए आविष्कार के कारण हम लोग सर्जरी से भी ये तीनों बीमारी को, ये जो रिफ्रैक्टिव डिफेक्ट्स है इसको ठीक कर सकते हैं, ठीक है। और कॉन्टैक्ट लेंस तो है ही, समझे इतना बात। चलिए, तो एक क्वेश्चन यहाँ पे बहुत अच्छा बनता है इस टॉपिक से। आपसे पूछेंगे कि व्हाट इज़ Presbyopia, तो प्रेस बायो का, Presbyopia के बारे में आप यहाँ से यहाँ तक तो लिखेंगे ही, साथ ही साथ ये भी लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद इसी में ऐड करेंगे कि state the causes of this defect, इस डिफेक्ट का कॉज क्या है, तो आप दो कॉज याद रखेंगे, number one gradual weakening of ciliary muscles और number two diminishing flexibility of eye lens, ठीक है। और फिर how is Presbyopia of a person corrected, कैसे करेक्ट करते हैं, तो अगर सिर्फ उसको नियर साइट, फार साइटेडनेस है, सिर्फ उसको अगर पास का अगर नहीं दिखता है तब तो कॉन्वेक्स लेंस यूज़ कर लेंगे, और अगर उसको दोनों हुआ है, Myopia और Hypermetropia दोनों हुआ है, तो हम लोग बाईफोकल लेंस का यूज़ करते हैं। बाईफोकल लेंस भी कैसा कैसा, तो यहाँ पे बताया हुआ है, ठीक है। तो पूरा जितना जो ग्रीन से अंडरलाइन है ये पूरा लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये पूरा ही आपको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है यहाँ से यहाँ तक, समझे। चलिए, तो इतना हमने अभी तक थ्योरी काफ़ी अच्छे से कंप्लीट कर लिया। अब आते हैं न्यूमेरिकल्स पे। उससे पहले यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस देख लीजिए। सबसे पहला क्वेश्चन है कि what is meant by power of accommodation of the eye, तो इसका डेफिनेशन हम देख ही चुके हैं यहाँ पे।
Power of accommodation यहाँ पे लिखा हुआ था, काफ़ी अच्छा डेफिनेशन कि the ability of the eye lens to adjust its focal length is called power of accommodation. ठीक है, चलिए फिर अगला क्वेश्चन है, ये देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश कीजिए आप। लिखा है कि a person with a myopic eye, बीमारी बता दी आपको पहले ही, can not see beyond 1.2 metre distinctly, इसको दूर का क्लियर नहीं दिखता है, तो ये 1.2 मीटर के बाद क्लियर देख ही नहीं सकता है ये। तो what should be the type of corrective lens use to restore power proper vision, तो इसको ठीक करने के लिए किस टाइप का लेंस चाहिए पूछ रहा है, तो बताइए कौन सा लेंस चाहिए, कॉनकेव लेंस। समझे कि नहीं समझे ये बात? अब इसी क्वेश्चन में हम कुछ एक्स्ट्रा ऐड करते हैं। आपने तो चलिए लेंस का नाम बता दिया कि आप कॉनकेव लेंस यूज़ करेंगे, अब हम आपसे पूछते हैं कि बताइए उस कॉनकेव लेंस का पावर कितना होना चाहिए, उस कॉनकेव लेंस का पावर बताइए कि कितना पावर का इसको लेंस चाहिए तब ये क्लियर देख पाएगा। तो इसका आंसर देने के लिए देखिए आपको कुछ इस तरीके से लॉजिक यूज़ करना पड़ेगा। ये बीमारी है मायोपिक आई का, मतलब इसको दूर का क्लियर नहीं दिखता है। इसको ठीक करने के लिए इसको कितना दूर तक देखना चाहिए, इन्फिनिटी तक देखना चाहिए। ठीक है, मतलब आप ऑब्जेक्ट को रखेंगे कहाँ पे, इन्फिनिटी पे, तो यू हो गया इन्फिनिटी। ठीक है, और उसको क्लियर कहाँ तक दिखता है, 1.2 मीटर तक क्लियर दिखता है, मतलब इस ऑब्जेक्ट का जो इमेज है वो यहाँ पे बनना चाहिए 1.2 मीटर तक, तो भी हो जाएगा 1.2 मीटर। यहाँ तक समझे कि नहीं समझे? चलिए अब यहाँ पे बारी आता है साइन देने का। साइन कैसे देंगे? साइन देने के लिए आप इस डायग्राम को याद रखेंगे। दोनों ही बीमारी का जो डायग्राम है उसमें हम देख रहे हैं, देखिए यहाँ पे ये जो ठीक किया जा रहा है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट से लाइट आ रहा है। ऑब्जेक्ट यहाँ पे जो है, ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखा जा रहा है, इन्फिनिटी पे रखा जा रहा है, तो यू हो जाता है इन्फिनिटी। ठीक है, और यहाँ पे इमेज उसका बनाया जाता है यहाँ पे ताकि उसको क्लियरली दिख जाए, तो वी। तो यहाँ पे देखिए लेंस इधर है, लेंस का इसी साइड में यू भी मेजर हो रहा है और इसी साइड में भी भी मेजर हो रहा है, तो यू तो नेगेटिव होगा ही, साथ ही साथ भी भी नेगेटिव होगा। समझे कि नहीं यहाँ तक? चलिए फिर इस केस में भी दोनों ही इमेज और ऑब्जेक्ट दोनों ही लेंस का इसी साइड में है, तो यहाँ पे भी यू जो है वो भी नेगेटिव होता है और भी जो है वो भी नेगेटिव होता है। याद रखेंगे ये बात। चलिए अब इस नॉलेज का यूज़ करते हैं इस न्यूमेरिकल पे। तो वापस आते हैं, यहाँ पे हमने इस पर्सन को इन्फिनिटी तक दिखाना है, तो ऑब्जेक्ट को रखेंगे इन्फिनिटी पे, तो यू हो गया इन्फिनिटी और माइनस का इन्फिनिटी। ठीक है, फिर उसको यहाँ तक क्लियर दिखता है, मतलब इमेज यहाँ पे बनना चाहिए, तो वी हो गया 1.2, और अभी हमने देखा यू और वी हमेशा इस चैप्टर में नेगेटिव ही होगा। ठीक है, मीटर में है ये।
तो हमें निकालना है पावर। पावर का फॉर्मूला होता है वन बाई एफ। अगर एफ मिल जाए तो हम पी भी निकाल दें। चलिए एफ निकालते हैं। एफ निकालने के लिए हम लेंस फॉर्मूला का यूज़ करेंगे। बताइए लेंस फॉर्मूला क्या होता है? तो वो होता है one by F equal to one by V minus one by U, समझे कि नहीं? तो वन बाई वी, वी कितना है? तो minus one point two minus one by U, U कितना है? इन्फिनिटी। तो वन बाई इन्फिनिटी तो जीरो होगा, तो ये आ जाएगा minus one by one point two, ठीक है। माइनस जीरो है तो ये तो हटा दिए, ठीक है। चलिए तो one by F equal to minus one by two, इसका मतलब एफ कितना आ गया? माइनस वन पॉइंट टू, समझे इतना, इतना मीटर। अब पी निकाल देते हैं, तो देयरफॉर पावर क्या हो जाएगा? One by F, F metre में होना चाहिए तो ये ऑलरेडी मीटर में है, यानी one by one point two ये आ गया। इसको हटाएंगे तो जीरो, टू फाइव जा और टू सिक्स जा, फाइव बाई सिक्स, इसको डिवाइड कर दीजिए, सिक्स जीरो जा जीरो फाइव, फिर पॉइंट पे हटा के जीरो लीजिए, फिर सिक्स एट जा फोर्टी एट, फिर टू, फिर पॉइंट से जीरो, फिर थ्री, और ऐसे चलता जाएगा। तो यह आ गया जीरो पॉइंट एट थ्री, और फोकल लेंथ नेगेटिव में था यहाँ पे, तो ये नेगेटिव था यहाँ पे, तो ये आ गया minus zero point eight three, और पावर का यूनिट क्या होता है? डायोप्टर। तो इसको जो लेंस चाहिए आँख की बीमारी ठीक करने के लिए वो कितना चाहिए? Zero minus zero point eight three dioptre वाला लेंस चाहिए, ठीक है। और पावर नेगेटिव है, इसका मतलब ये लेंस हम हमें यहाँ पे भी समझ में आ रहा है कि वो लेंस कौन सा है, कॉन्केव लेंस है, क्योंकि कॉन्केव लेंस का फोकल लेंथ और पावर दोनों ही नेगेटिव होता है, समझे कि नहीं? तो बहुत सारा बात आपको इस क्वेश्चन में सीखने को मिला। क्लियर है यहाँ तक? अगर समझ में आए तो ठीक है, नहीं तो वापस एक बार रिकैप करके इतना पार्ट को फिर से देखिए इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट ये आपको हम इस क्वेश्चन में बहुत ही सिखाने की कोशिश की है। अभी फिर यूज़ करेंगे, एक और न्यूमेरिकल करेंगे तो उसमें ये सब अप्लाई होगा, ठीक है। चलिए तीसरा क्वेश्चन ट्राई कीजिए। तीसरा क्वेश्चन में लिखा है कि what is the far point and near point of a human eye with normal vision. Normal आंखों का फार पॉइंट क्या होता है? तो इन्फिनिटी होता है। नियर पॉइंट क्या होता है? पच्चीस सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए फोर ट्राई कीजिए। A student has difficulty reading the black board while sitting in the last row. पीछे का बेंच पे बैठा हुआ है तो ब्लैक बोर्ड क्लियरली नहीं, नहीं दिखता है, तो ये डिफेक्ट का क्या है, नाम क्या है? तो इसको दूर का नहीं दिखता है, मतलब इसको क्या हुआ है? Myopia हुआ है, समझे कि नहीं समझे? चलिए फिर अगला क्वेश्चन इसी में है कि how can it be corrected, इसको करेक्ट कैसे करेंगे? तो इसको हम करेक्ट करेंगे by using concave lens, concave lens of suitable power या फिर ऑफ अप्रोप्रिएट पावर।
समझे? इतना बात आपको लिख देना है और आपको मार्क्स मिल जाएगा। इसी में ऐड कर सकते थे कि डायग्राम बना के दिखाओ, ठीक है, तो डायग्राम भी बना देते। अगर इस क्वेश्चन में ये भी बोलता कि कितना मीटर तक उसको क्लियर दिखता है, जैसे कि इसमें बताया गया था, तो उससे हम पावर निकाल सकते थे, ठीक है। पावर निकालने के लिए हमें पहले एफ निकालना होता है, समझे, और एफ निकालने के लिए पहले आपको यू और वी लिखना पड़ेगा। तो इस ये सारा चीज़ हम क्वेश्चन नंबर टू में सीखे थे। बात क्लियर है यहाँ तक? चलिए फिर आगे एक्सरसाइज में कुछ बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन दिया हुआ है, उसको हम करते हैं। उससे पहले यहाँ पे कुछ थिंक इट ओवर में बताया गया है, मतलब ब्लड डोनेशन, आई डोनेशन के बारे में, ठीक है, कि कैसा कैसा केस में आप आँख को दान दे सकते हैं। तो मान लीजिए कोई इंसान मर गया, मरने के बाद हम आँख को डोनेट कर सकते हैं, तो वो इंसान किसी भी एज का हो, किसी भी सेक्स का हो, मेल हो फीमेल हो, वो अपना आँख डोनेट कर सकता है, ठीक है। यहाँ तक कि ऐसा लोग जिनको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन, अस्थमा पेशेंट्स, ठीक है, तो ये लोग भी अपना आँख को डोनेट कर सकते हैं। आँख मरने के बाद कम से कम चार से छः घंटा के अंदर में आँख को निकाल लेना चाहिए, ठीक है। आई बैंक टीम आते हैं और वो जो मरा हुआ इंसान के घर पे या फिर हॉस्पिटल में ले जाके उसको आँख निकाल लेते हैं, ठीक है। ये आई रिमूवल का जो प्रोसेस है वो सिर्फ दस से पंद्रह मिनट लगता है, सिंपल प्रोसेस है और बहुत ज़्यादा काट काट फाड़ नहीं होता है इसमें, ठीक है। लेकिन वही अगर आपको कुछ ऐसा बीमारी है जैसे कि एड्स हो गया, hepatitis B, C, rabies, leukaemia, tetanus, cholera, ऐसा कुछ बीमारी है, तब वो आप आँख डोनेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। वही सब कुछ यहाँ पे बताया है। चलिए अब कुछ एक्सरसाइज से क्वेश्चन देख लेते हैं, न्यूमेरिकल्स, तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा ये, ठीक है। ये देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, लिखा है कि the human eye can focus on objects at different distance by adjusting its focal length of the eye lens, ठीक है। दिस इज ड्यू टू, हम अलग अलग दूरी पे ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं, तो ऐसा क्यों है? क्योंकि हमारे पास पावर ऑफ accommodation है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, इसमें बोला है कि the human eye forms the image of an object at its image कहाँ पे बनता है? तो इमेज बनता है रेटिना पे। कैसा इमेज होता है? तो रियल और इन्वर्टेड, ये बात याद रखिएगा, इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन भी बनता है। आपसे सीधा पूछ लेंगे कि what is the nature of image formed on the retina of the eye, तो कैसा इमेज है वो, रियल और इन्वर्टेड, ठीक है। Number three, the least distance of distinct vision for a young adult with normal vision is about, तो नॉर्मल विजन का लीस्ट डिस्टेंस यानी नियर पॉइंट क्या है? तो पच्चीस सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट यहाँ पे, ठीक है। Four, the change in focal length of eye lens is cause due cause by the action of, eye का जो फोकल लेंथ है, मतलब कभी लेंस पतला हो जाता है कभी मोटा हो जाता है, तो पतले वाले केस में फोकल लेंथ बढ़ जाता है, मोटे वाले केस में फोकल लेंथ डिक्रीज हो जाता है। तो ये किसका काम है, ये किस वजह से होता है? तो ये सिलियरी मसल्स का वजह से होता है। ऊपर में सिलियरी मसल्स है, यही इसको प्रेस और रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो फोकल लेंथ चेंज होता है, ठीक है। चलिए कुछ न्यूमेरिकल्स पे आते हैं। ये देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है नंबर फाइव।
इसमें लिखा है कि a person needs a lens of power इतना dioptre for correcting his distant vision. Power negative में दिया गया लेंस बता सकते हैं कौन सा लेंस है ये? तो ये है कॉन्केव लेंस, ठीक है। और डिस्टेंट विजन भी लिखा हुआ है यहाँ पे, मतलब दूर का क्लियर नहीं दिखता है, मतलब Myopia बीमारी है इसको, ठीक है। For correcting his near vision, इसको पास का भी क्लियर नहीं दिखता है, तो उसके लिए वो कौन सा लेंस यूज़ करता है? पावर है जिसका one plus one point five dioptre, ठीक है, बाईफोकल लेंस यूज़ कर रहा है ये। तो दोनों तो दोनों ही लेंस का पावर आपको दे दिया है। क्वेश्चन पूछा है कि what is the focal length of the lens required for correcting distant vision और नियर विजन। डिस्टेंट विजन का पावर इतना है तो इसका फोकल लेंथ पूछा है आपसे। तो P इक्वल टू होता है वन बाई एफ, मतलब आपको यहाँ पे F निकालना है, तो F equal to one by P, मतलब one by minus five point five, ठीक है। तो ये आप इसको सॉल्व कर दीजिए, कितना आएगा ये, तो इसको आप ऊपर भेजिए टेन बाई फिफ्टी फाइव, फाइव का टेबल से काटते हैं, फाइव टू जा फाइव इलेवन जा, तो माइनस टू बाई इलेवन ये आ रहा है मीटर में, ठीक है। आप चाहे तो इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये आ गया दो सौ बाई ग्यारह, डिवाइड कर दीजिए दो सौ को ग्यारह से, नेगेटिव साइन भी है यहाँ पे, तो इलेवन वन जा इलेवन आ गया कितना नाइन जीरो, फिर इलेवन एट जा एटी एट, फिर टू, फिर पॉइंट पे के जीरो, फिर इलेवन वन जा, तो ऐसा कुछ चलता जाएगा ये, ठीक है। तो eighteen point one minus eighteen point one centimetre ये हो गया इसका फोकल लेंथ डिस्टेंट विजन के लिए, समझे इतना। चलिए अब आते हैं नियर विजन का निकाल के देखते हैं। देखिए नियर विजन का पावर कितना है, प्लस वन पॉइंट फाइव, तो एफ हो जाएगा वन बाई पी, यानी वन बाई वन पॉइंट फाइव, तो ये आ गया टेन बाई फिफ्टीन, मतलब टू बाई थ्री। इसको आप डिवाइड करेंगे तो आपको अप्रॉक्स मिलेगा सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन और सेंटीमीटर, ये मीटर में है, सेंटीमीटर में करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो सौ बाई थ्री मतलब इतना सेंटीमीटर, समझे। तो एक क्वेश्चन इस टाइप का बनता है जिसमें पावर देके फोकल लेंथ पूछ लेंगे, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए। लिखा है कि the far point of myopic person is 80 centimetre in front of the eye. Myopic person है, उसको दूर का इतना ही देख पाता है वो, ठीक है। तो what is the nature and power of lens required to correct this problem. तो किस टाइप का इसको लेंस चाहिए, Myopia है तो इसको चाहिए कॉन्केव लेंस, है कि नहीं। अब उसका पावर भी पूछा है, ठीक है। पावर कैसे निकालते हैं, हमें पावर निकालने के लिए एफ चाहिए और एफ निकालने के लिए वी और यू चाहिए। चलिए ज़रा सोच के लिखिए कैसे लिखेंगे।
देखिए मायोपिक आई है, मतलब इसको कहाँ दूर तक देखना है, इन्फिनिटी तक देखना है, तो ऑब्जेक्ट होगा इन्फिनिटी पे, माइनस का इन्फिनिटी, ठीक है। उसका इमेज बनना चाहिए 80 सेंटीमीटर पे, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि उसको यहाँ तक क्लियर दिख पाता है, ठीक है। तो v equal to eighty centimetre, और हमें पता है दोनों ही नेगेटिव होता है, ठीक है, हमेशा इस चैप्टर में। तो बस लेंस फॉर्मूला यूज़ कीजिए, one by F equal to one by V minus one by U, मतलब वन बाई we है minus eighty minus one by infinity, तो ये तो जीरो हो गया पूरा ये वाला, तो माइनस का वन, माइनस का वन बाई एटी, तो एफ आ गया माइनस एटी सेंटीमीटर। तो पी निकाल देना है वन बाई एफ, यानी माइनस का वन बाई एटी, और ये सेंटीमीटर में इसको मीटर करना है तो बाई हंड्रेड कर देते हैं, हंड्रेड ऊपर जाएगा तो माइनस का हंड्रेड बाई एटी, ये कटा टू फोर जा टू फाइव जा, माइनस का फाइव बाई फोर, इसको डिवाइड करेंगे तो फोर वन जा फोर वन पॉइंट पे जाके जीरो, फिर फोर टू जा एट, टू पॉइंट से जीरो फोर फाइव जा, तो आ रहा है, अ, माइनस वन पॉइंट टू फाइव और यूनिट होगा डायोप्टर। समझे कि नहीं? चलिए तो यही हो जाएगा इसका आंसर सिक्स वाले का। तो समझ में आया बस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई कीजिए नंबर सेवन, ये भी कुछ इसी टाइप का क्वेश्चन है। Make a diagram to show how hypermetropia is corrected. Correction वाला सिर्फ डायग्राम बनाना है Hypermetropia का, समझ गए? तो लास्ट वाला जो डायग्राम था Hypermetropia का वो बना देंगे। The near point of a hypermetropic eye is इतना, इसका नियर पॉइंट दे दिया है। तो what is the power of lens, power पूछा है आपसे, required to correct this. Assume that the near point of normal eye is 25 centimetre. ये बात एक्स्ट्रा दिया है, ये बात हमको ऐसे भी पता है, नहीं भी देता तो हम इस नॉलेज का यूज़ करते, ठीक है। सिंपल सा बात है, पावर निकालना है मतलब आपको एफ चाहिए और एफ निकालने के लिए भी और यू चाहिए, ठीक है। तो Hypermetropia है, इसको कहाँ तक क्लियर देखना है, 25 सेंटीमीटर तक क्लियर देखना है, मतलब ऑब्जेक्ट को आप कहाँ रखेंगे, 25 सेंटीमीटर पर रखेंगे, और ये हमेशा नेगेटिव होगा, ठीक है। लेकिन उसको क्लियर कहाँ तक दिखता है, 1 मीटर तक, मतलब इमेज बनना चाहिए उसका 1 मीटर पे, मतलब 100 सेंटीमीटर पे, और दोनों ही नेगेटिव होगा, ठीक है। लेंस फॉर्मूला लगाते हैं, one by F equal to one by V minus one by U, मतलब वन बाई माइनस हंड्रेड फिर minus one by minus twenty five, तो ये आ गया minus one by hundred plus one by twenty five. LCM ले लेते हैं, hundred minus one plus four, मतलब आ गया थ्री बाई हंड्रेड, ठीक है। एफ आ गया, तो एफ आ गया मेरा हंड्रेड बाई थ्री, समझे कि नहीं यहाँ तक? तो हंड्रेड बाई थ्री इतना है, सेंटीमीटर में आया ये, इसको हम मीटर में कर लेंगे। मीटर में कन्वर्ट करने के लिए इसको हंड्रेड से डिवाइड कर देते हैं, तो ये हंड्रेड हंड्रेड कट जाएगा, तो वन बाई थ्री मीटर आ गया ये, ठीक है। पावर निकालना है तो P equal to one by F, यानी वन बाई एफ आया है वन बाई थ्री, तो थ्री ऊपर चला जाएगा, थ्री डायोप्टर। और ये तो पॉजिटिव में आया था, ये भी पॉजिटिव, समझ गए। और हमें ये भी पता है कि, अ, यहाँ पे Hypermetropia है, मतलब ये कॉन्वेक्स लेंस यूज़ कर रहा होगा। कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ और पावर दोनों ही पॉजिटिव होता है, और हमारा न्यूमेरिकल में भी ये भी पॉजिटिव आया, ये भी पॉजिटिव आया, मतलब हमारा आंसर सही है, समझे। तो इस तरीके से इसका आंसर देंगे। तो यहाँ पे इसी, यही तीन टाइप का क्वेश्चन बनता है। अगर आप इस तीनों को अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं तो इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। आप लॉजिक समझिए। पहले वाला क्वेश्चन में क्या था कि आपको पावर दे रहा था और पावर दे के सिंपल सा फोकल लेंथ पूछ रहा था, बहुत सिंपल था, इसको हम निकालना सीख गए। तो एक टाइप का सवाल ये बनता है। दूसरा इस टाइप का सवाल बनता है। ये क्वेश्चन था Myopia के ऊपर और ये क्वेश्चन था Hypermetropia के ऊपर, ठीक है। तो इसमें जो डिस्टेंस दिया हुआ होता है ना, ये डिस्टेंस आपका रिप्रेजेंट करता है भी, यहाँ पे आपको इमेज बनाना है, ठीक है, और ये नेगेटिव में होता है। और इसमें जो डिस्टेंस दिया है ये भी होता है भी, ये भी नेगेटिव में होता है, ठीक है। यूनिट आप देख लेंगे सेंटीमीटर मीटर क्या है। और Myopia के केस में आपको कहाँ तक उसको दिखाना है, इन्फिनिटी तक दिखाना है, तो आपका वही हो जाता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। आप ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखेंगे तो माइनस का इन्फिनिटी, ठीक है। और हाइपोमेट्रो, Hypermetropia के केस में उस ऑब्जेक्ट, उस पर्सन को कहाँ तक दिखवाना है सबसे करीब, तो पच्चीस सेंटीमीटर तक दिखवाना है उसको। तो आप ऑब्जेक्ट को पच्चीस सेंटीमीटर का दूरी पर रखेंगे तो माइनस का पच्चीस सेंटीमीटर, सब साइन नेगेटिव होता है इसमें, ठीक है, यू और वी दोनों का, समझे। इतना लॉजिक आप अगर याद रखते हैं तो आपसे ये क्वेश्चन आराम से बन जाएगा, फाइव सिक्स सेवन। तो अच्छे से आप इसको प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। लिखा है कि why is a normal eye not able to see clearly the object placed closer than पच्चीस सेंटीमीटर। एक नॉर्मल आई पच्चीस सेंटीमीटर से करीब क्यों नहीं देख पाता है? तो इसका आंसर आपको यहाँ पे दिया हुआ था, वही लिखना है। तो इसका आंसर आपको यहाँ से देना पड़ेगा कि मेन आंसर इसका यही है कि आई लेंस का जो फोकल लेंथ है उसको एक सर्टेन मिनिमम लिमिट के बाद आप उसको डिक्रीज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आई का एक जो पावर ऑफ accommodation है वो लिमिटेड है, तो आपको पूरा यहाँ से यहाँ तक पहले लिखना पड़ेगा और उसके बाद आप यहाँ से लेके यहाँ तक लिख देंगे इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। चलिए फिर ये क्वेश्चन देखिए नंबर नाइन, इसमें बोला गया है कि what happens to the image distance in the eye when we increase the distance of an object from the eye. ये मान लीजिए आपका आँख है यहाँ पे, ठीक है, आप यहाँ का ऑब्जेक्ट देख रहे हैं, फिर उस ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस बढ़ा के आप यहाँ पे कर दिए, फिर उस ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस बढ़ा के मान लीजिए आप यहाँ पे कर दिए, तो यू तो आप लगातार चेंज कर रहे हैं, तो उस केस में जो इमेज डिस्टेंस है वो कितना होता है? तो हमें पता है कि आई के अंदर जो इमेज बनता है वो हमेशा रेटिना पे ही बनता है, यहाँ पे लेंस है तो इमेज हमेशा यहीं पे बनेगा, ठीक है। तो इमेज डिस्टेंस जो है वो रिमेन सेम, वो सेम रहता है, वो चेंज नहीं होता है। आप ऑब्जेक्ट कहीं भी रखिए इमेज डिस्टेंस सेम रहेगा। इस ये हो पाता है because of power of accommodation. हमारे आँख का लेंस में पावर है कि वो फोकल लेंथ को एडजस्ट करके इमेज यहीं पे बनाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर होगा remain same, image distance remain same.
समझे कि नहीं समझे? चलिए, तो इतना क्वेश्चन आप आई के बारे में प्रिपेयर करेंगे काफ़ी होगा आपके लिए। चलिए, तो चलिए अब हमने कवर कर लिया Human Eye पूरा डिटेल में। आप इसको अच्छे से पढ़िए, रिकैप कीजिए, डायग्राम प्रैक्टिस कीजिए, न्यूमेरिकल प्रैक्टिस कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर आप एक क्वेश्चन मान के चलिए कि Myopia नहीं तो Hypermetropia, दोनों के ऊपर एक क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, ठीक है। दोनों में से किसी एक पे क्वेश्चन पूछेंगे, डायग्राम बनाने बोलेंगे, न्यूमेरिकल देंगे, ठीक है। तो अच्छे से उसको प्रिपेयर कर लीजिए। अब है हमारा next topic refraction of light through a prism. लेकिन उससे पहले हम रिकमेंड करेंगे कि आप एक थोड़ा सा ब्रेक लीजिए, उसके बाद हम इस टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। Refraction of light through a prism. Refraction of light क्या होता है, इसका मतलब हमने चैप्टर नंबर 10, इसके पहले वाले चैप्टर में पढ़ा था, ठीक है। हमने पढ़ा था कि जब भी कोई लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तो उसका स्पीड चेंज होता है। स्पीड क्या तो बढ़ सकता है, नहीं तो घट सकता है। तो इस वजह से ये जो लाइट है क्या तो टुवर्ड्स द नॉर्मल या फिर away from the normal bend होता है। इसी बेंडिंग को क्या बोलते थे, Refraction of light बोलते थे, ठीक है। और हमने ये भी पढ़ा था कि अगर कोई रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब है, ये मान लीजिए कोई रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब है, यहाँ पे कोई लाइट अगर इंसिडेंट करता है तो ये बेंड करता सबसे पहले, ठीक है, ये हो गया इंसिडेंट रे, ये हो गया रिफ्रैक्टेड रे, और जब यहाँ से निकलता था तो ये इमर्जेंट रे होता था। तो आना चाहिए था ऐसे, लेकिन ये निकला था ऐसे। तो इस जो डिस्प्लेसमेंट हुआ इसको हम लोग क्या बोलते थे, लैटरल डिस्प्लेसमेंट बोलते थे, याद है आपको। तो ये हमने देखा था लास्ट चैप्टर में। इस चैप्टर में हमें पढ़ना है refraction of light through a prism. Prism में रिफ्रैक्शन कैसे होता है वो हमें पढ़ना है। Prism क्या होता है, इस टाइप के फिगर, अ, स्ट्रक्चर को prism बोलते हैं। यह है ट्रायंगुलर prism, ठीक है, यह है ट्रायंगुलर prism. इसमें जो ये ऊपर का आप सरफेस देख रहे हैं ये ट्रायंगुलर सरफेस है, ये भी एक ट्रायंगुलर सरफेस, तो दो हो गए ट्रायंगुलर सरफेस। और ये जो सरफेस है आपका ये रेक्टेंगुलर सरफेस है एक, एक इधर वाला दो, ठीक है, और एक नीचे वाला तीन, तीन होते हैं रेक्टेंगुलर सरफेस, याद रहेगा इतना बात। और angle between two lateral surface, ये जो एंगल है इस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ prism, ठीक है, इतना याद कर लीजिए। देखिए for parallel refracting surfaces as in a glass slab, हमने देखा था कि जो इमर्जेंट रे होता है वो पैरेलल होता है इंसिडेंट रे के, लास्ट चैप्टर का बात है। However it is slightly displaced laterally, ये भी लास्ट चैप्टर का बात है, इसको लैटरल डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, समझ गए इतना। How would light get refracted through a transparent prism, जब prism से लाइट भेजेंगे तो वो कैसे वहाँ पे कैसे रिफ्रैक्शन होगा वो हमें देखना है इस चैप्टर में।
तो consider a triangular glass prism, it has two triangular bases. तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ट्रायंगुलर ग्लास prism में क्या होता है, दो ट्रायंगुलर बेस होते हैं और तीन रेक्टेंगुलर लेटरल सरफेस होते हैं, समझे। और the angle between two lateral surface को क्या बोला जाता है, एंगल ऑफ prism बोला जाता है, समझे इतना बात। चलिए अब यहाँ पे एक एक्टिविटी दिया गया है, इस एक्टिविटी से हम समझेंगे कि किसी भी prism से जब लाइट को भेजा जाता है तो वहाँ पे कैसा रिफ्रैक्शन होता है। तो चलिए इसको हम कॉपी पेन के साथ समझाते हैं आपको। तो ये रहा एक्टिविटी 11.1, लिखा हुआ है fix a sheet of white paper on a drawing board using drawing pins. एक वाइट पेपर बोला है बिछा लेने के लिए, तो हमने इस कॉपी के वाइट पेज को मान लिया ये, अ, वाइट पेपर है, ठीक है। फिर place a glass prism on it in such a way that it rest on its triangular base, trace the outline of the prism using a pencil. उसके बाद यहाँ पे बोला गया एक prism रखिए और prism इस तरीके से रखिए कि ट्रायंगल जो है वो नीचे की तरफ रहे, और उसके बाद उसका आउटलाइन बना लीजिए पेंसिल से, ठीक है। तो prism था नहीं तो हमने ऐसे ही एक ट्रायंगल बना लिया यहाँ पे, समझे, ये prism का बेस है। अब क्या बोला गया है, draw a straight line P E incline to one of the refracting surfaces से A B of the prism. तो इस prism का हमने नाम किया है ए बी सी, ठीक है। तो ए बी जो सरफेस है, इस सरफेस पे एक तो आपको इंसिडेंट रे भेजना है और उस रे का नाम क्या होगा, draw a straight line P E, ठीक है। तो चलिए बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बना लिया पी ई रे, इसका नाम अगर पी देते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा ई। इतना समझे। अब देखते हैं क्या बोला गया है, ये हो गया। फिर fix two pins say at points P and Q on the line P E as shown in figure ये। तो उस पी ई लाइन पे दो ठो पिन आप वहाँ पे फिक्स कीजिए, एक ठो पी और एक ठो क्यू पे। तो इस पी बिंदु पे एक ठो पिन आप फिक्स कीजिए और एक ठो कहीं पे मान लीजिए यहाँ पे है क्यू, यहाँ पे भी एक ठो पिन फिक्स कीजिए, ठीक है। पिन क्यों लगाते हैं, क्योंकि जब हम इस तरफ से देखेंगे तो पिन का हमें इमेज दिखेगा, इस तरफ अगर आंख रख के देखेंगे तो, ठीक है। फिर क्या बोला गया है, हम्म, ये रहा, look at, uh, look for the images of the pins fixed at P and Q through the other face A C. उस ए सी वाले साइड से आप देखिए कि ये पी एंड क्यू आपको कहाँ दिख रहा है। तो आप जब यहाँ से देखेंगे ना तो आपको लगेगा कि ये पिन यहाँ नहीं है, यहाँ पे है, ठीक है। आपको लगेगा कि ये पिन, अ, यहाँ पे है, समझे इतना। तो अब देखिए फिर क्या बोला गया है, Fix two more pins at point R and S such that the pins at R and S and the images of the pins at P and Q lie on the same straight line. आपने जब यहाँ से देखा तो आपको P and Q यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। तो इसी लाइन पे बोला गया है दो ठो पिन यहाँ पे फिक्स कीजिए जिसका आर और एस पॉइंट पे। तो बुक में कैसे नाम किया है ये लोग, यहाँ पे आर और यहाँ पे एस दिया है, तो हम लोग भी कुछ वैसा ही मान लेते हैं। यहाँ पे हमने एक पॉइंट पिन फिक्स किया और एक यहाँ पे पिन फिक्स किया, समझे इतना। अब क्या बोला गया है देखिए, remove the pins and the glass prism, सब हटा लीजिए, पिन वगैरह खोल लीजिए। उसके बाद the line P E meets the boundary of the prism at point E. ये लाइन पी ई जो था ये prism को कहाँ पे मीट कर रहा है, ई पॉइंट पे मीट कर रहा है। Similarly join and produce the points R and S. उसी तरीके से आर और एस को भी ज्वाइन कीजिए, हमने पहले ही ज्वाइन कर लिया है, और इसको प्रोड्यूस भी कर दीजिए, हमने पहले ही प्रोड्यूस कर लिया है, ठीक है। फिर let these lines meet the boundary of the prism at E and F. मान लेते हैं ये लाइन तो ई पे मिल रहा है और ये लाइन जो है इसके बाउंड्री को एफ पे मिल रहा है, ठीक है। फिर क्या बोला गया है, join E and F, E और एफ को ज्वाइन करने बोला गया है, तो ज्वाइन कर लेते हैं। ये हमने ज्वाइन कर लिया। अब क्या बोला गया है, draw perpendicular to the refracting surface A B and A C of the prism at point E and F respectively. फिर ए बी का परपेंडिकुलर इस पर ड्रॉ करना है, जिसको नॉर्मल बोलते हैं हम लोग, तो नॉर्मल ड्रॉ कर लेते हैं। देखिए ये एक लाइन है, मान लीजिए ये ट्रायंगल है ना, तो इस पर अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है तो ऐसा होगा परपेंडिकुलर, समझ रहे। तो कुछ हम यहाँ पे भी उसी टाइप से बना लेते हैं एक डॉटेड लाइन से। ये हो गया इस पर नॉर्मल, और एक इस पर नॉर्मल बनाना है तो बना लेते हैं, ठीक है। ये हो गया वहाँ का नॉर्मल। फिर क्या बोला गया है, ये हो गया mark the angle of incidence, angle of refraction और एंगल ऑफ इमरजेंस। ये तीनों हमें मार्क करना है। एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच, ठीक है, जो एंगल होता है। तो ये है नॉर्मल, ये है इंसिडेंट रे, तो इस दोनों का बीच में एंगल जो होगा वो होगा आई, एंगल आई, ठीक है। एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन मार्क करना है तो ये है रिफ्रैक्टेड रे अंदर में और ये हो गया नॉर्मल, तो रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल, हमेशा नॉर्मल से एंगल लेते हैं, ठीक है। इस दोनों के बीच का जो एंगल है इसको बोलते हैं angle of refraction, angle R, ठीक है। और एंगल ऑफ इमरजेंस, ये हो गया इमरजेंट रे, ये हो गया नॉर्मल, तो इस दोनों के बीच का जो ये एंगल है इसको बोलते हैं angle of emergent, angle E. समझे इतना? तो ये बन गया पूरा फिगर। और कुछ बोला गया है नहीं। तो यहाँ पे जो हमारा ये सब है, पीई हो गया, ये पीई को क्या बोलेंगे, ये जो पीई है इसको हम लोग बोलेंगे इंसिडेंट रे, और फिर ई एफ जो है क्या बोलेंगे आपको पता ही है, ई एफ है हमारा रिफ्रैक्टेड रे। अगर आपने चैप्टर नंबर 10 देखा है तो आपके लिए ये काफ़ी इजी रहा होगा। हमने ग्लास लैब में भी पढ़ा था ये चीज़ तो कि ये अगर इंसिडेंट रे आता है तो ये हो जाता है नॉर्मल, ये रिफ्रैक्टेड रे, फिर ये नॉर्मल, ये होता है इमरजेंट रे। उसी तरीके से इंसिडेंट रे अंदर वाला रिफ्रैक्टेड रे, बाहर वाला इमरजेंट रे। यहाँ पे एरो दे देंगे, यहाँ से लाइट गया, यहाँ से निकल गया। अब देखिए ई एफ हो गया रिफ्रैक्टेड रे और एफ एस हो गया इमरजेंट रे। अब ये तो हो गया बुकिश लैंग्वेज में हमने पढ़ लिया कि क्या सब होता है। अब इसको हम थोड़ा समझते हैं लॉजिक के हिसाब से। सबसे पहले हुआ क्या, ये एक है हमारा glass prism है, यहाँ से आता है इंसिडेंट रे, समझे इतना। अब देखिए ये है एयर और ये है ग्लास। एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जब भी कोई लाइट रे जाता है तो ये लाइट रे बेंड करेगा। अब चूंकि ये डेंसर है और ये रेयरर है, तो जब रेयरर से डेंसर में जाता है तो वो ये हमारा नॉर्मल है, उसको जाना चाहिए था कहाँ पे, सीधा चला जाना चाहिए था, लेकिन वो क्या करेगा, बेंड करेगा टुवर्ड्स द नॉर्मल, ठीक है। तो ये इसका इनिशियल डायरेक्शन है, तो नॉर्मल की तरफ ये बेंड कर जाएगा, समझे। नॉर्मल की तरफ ये बेंड किया, अगर ये away from the normal bend करता तो उधर जाता, तो फिलहाल यहाँ पे अवे नहीं है, टुवर्ड्स द नॉर्मल है, समझे इतना। अब देखिए अब ये ग्लास से एयर में जा रहा है तो यहाँ पे डेंसर टू रेयरर हो गया। यहाँ पे मेरा फिर से यहाँ पे एक नॉर्मल बना लेते हैं। अब ये कहाँ जाएगा, टुवर्ड्स द नॉर्मल नहीं जाके अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाएगा। इसको जाना चाहिए था सीधा, लेकिन ये कहाँ चला जाएगा, नॉर्मल के और इधर इधर चला जाएगा ये, ठीक है। तो ये हुआ यहाँ पे मेन लॉजिक। अब देखिए एक टर्म यहाँ पे और समझना है। यहाँ पे जो मेरा इंसिडेंट रे आ रहा था इस फिगर में, अगर हम इसको थोड़ा और प्रोड्यूस कर दें, इंसिडेंट रे का अगर डायरेक्शन लेना चाहें तो कुछ ऐसा होगा। तो angle between the direction of incident ray and the direction of emergent ray, ये जो एंगल है, इस एंगल को बोलते हैं angle D. Very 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 important, angle of deviation इसको बोलते हैं। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा इसको डिफाइन करने के लिए, ठीक है, कि डिफाइन एंगल ऑफ डेविएशन, तो आपको लिखना होगा angle between the direction of incident ray and the direction of emergent ray is known as the angle of deviation, ठीक है। और यहाँ पे जो ए है ये होता है एंगल ऑफ prism, ये समझ में आ गया। Incident, angle of incidence, angle of refraction, angle of emergence, ये भी आपको समझ में आ चुका है। अब बात आता है कि एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन कैसा आएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन पे आने से पहले एक बार फिर से इस डायग्राम को प्रैक्टिस करके दिखाते हैं, ठीक है, कि अगर आपको ये डायग्राम बनाना हुआ तो कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आप पेंसिल स्केल से एक अच्छा सा ट्रायंगल बनाएंगे, ये हमारा prism है, ठीक है। यहाँ पे आप डालेंगे इंसिडेंट रे लगभग बीचों बीच। फिर यहाँ पे आप बना लेंगे एक ठो नॉर्मल। नॉर्मल बनाने का तरीका क्या होगा, इसका परपेंडिकुलर, ठीक है। अब इसको आपको सीधा ले जाना है, इसको आप स्केल से चाहे तो एकदम थोड़ा सीधा भी टान सकते हैं। ये हो गया डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे, लेकिन ये इधर बेंड हो जाता है और ये यहाँ से यहाँ से इमर्ज हो जाता है। यहाँ पे भी एक चाहे तो एक नॉर्मल बना सकते हैं, ठीक है। ये हो गया नॉर्मल। और इन इमर्जेंट रे का अगर डायरेक्शन यहाँ पे प्रोड्यूस करें तो यहाँ पे मिल रहा है, ये जो एंगल है इसको बोलते हैं angle of deviation, angle D. बाकी ये हो गया angle of incidence, angle of refraction, angle of emergence, समझे इतना। और यहाँ पे आप जो भी नाम दे दीजिए, पी ई, यहाँ पे एफ, यहाँ पे एस, तो पी ई हो गया incident ray, refracted ray, E F और एफ एस हो गया इमर्जेंट रे। इतना कर लेंगे और यहाँ पे नाम दे देंगे ए बी सी, ये हो जाएगा prism का नाम, इतना काफ़ी होगा। तो ये देखिए यहाँ पे भी उसी तरीके से डायग्राम बनाया गया है और डायग्राम के नीचे ये सब जो टर्मिनोलॉजी है वो लिखा हुआ है। तो ये डायग्राम और ये आपको प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। चलिए फिर यहाँ पे भी देखिए जो पी ई इंसिडेंट रे वही बात फिर से लिखा हुआ है, ई एफ को रिफ्रैक्टेड रे और एफ एस को इमर्जेंट रे बोलते हैं, और angle D is the angle of deviation, ठीक है। बात करते हैं इसके ऊपर क्वेश्चन कैसा आएगा। तो क्वेश्चन यहाँ पे एक ही है जो इंपॉर्टेंट बनता है, वो है ये, explain the refraction of light through a triangular glass prism using a levelled ray diagram, hence define the angle of deviation. आपको पूरा Refraction of light explain करना है कैसे होता है ये एक ग्लास prism में एक डायग्राम की हेल्प से, और उसके बाद एंगल ऑफ डेविएशन को डिफाइन करना है, ठीक है। तो आपको एक्सप्लेन करने के लिए आप ऐसा नहीं है कि ये एक्टिविटी डिस्क्राइब करेंगे, आपको ऐसे लिखना होगा, the light ray P E enters from air to glass, bracket में rarer to denser medium at surface A B and therefore bends towards the normal, ठीक है। जब एयर से ग्लास में जाता है तो टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड करता है। फिर जो रिफ्रैक्टेड रे है E F now exits from glass and enters air, that is from denser to rarer medium and therefore bends away from the normal. जो ई एफ रे है वो चूंकि डेंसर से रेयरर में जा रहा है इसलिए वो away from the normal bend करता है। तो इतना आप लिखेंगे। उसके बाद जो डायग्राम है ये डायग्राम आप बनाएंगे और डायग्राम के नीचे आप ये सब जरूर लिखेंगे, ठीक है। ये जितना भी टर्मिनोलॉजी है ये सब लिखने के बाद आपको एंगल ऑफ डेविएशन डिफाइन करना है। तो डिफाइन करने का यही तरीका है कि the angle between the direction of incident ray and the direction of emergent ray is known as angle of deviation, ठीक है। और इन द फिगर आप बोल सकते हैं फिगर में कौन सा एंगल ऑफ डेविएशन है, एंगल एच जी एस, ठीक है, या फिर एस जी एच कोई भी लिख सकते हैं, या फिर एफ जी एच, ये जो एंगल है इसको बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन, समझे इतना। तो इसको आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से इतने क्वेश्चन बनता है। अब आते हैं अगले टॉपिक पे जो कि है dispersion of white light by a glass prism. देखते हैं इसमें क्या हुआ। तो यहाँ पे एक्टिविटी 11.2 दिया गया है, इसको पढ़ते हैं एक बार। लिखा हुआ है take a thick sheet of cardboard and make a small hole और नैरो स्लिट इन इट्स मिडल। एक कार्डबोर्ड लेने बोला गया है और उस कार्डबोर्ड के पीछे भी एक छोटा सा छेद कर दीजिए, ठीक है, छोटा सा छेद।
उसके बाद क्या बोला गया है, allow sunlight to fall on the narrow slit, this gives a narrow beam of white light. उसके बाद अगर हम इस कार्डबोर्ड में जिसमें छोटा सा छेद किए हुए हैं इस पर अगर सनलाइट फॉल कराएँगे तो सनलाइट तो पूरा कार्डबोर्ड पे गिरेगा, तो यहाँ पे चूंकि छेद है तो यहाँ पे एक पतला सा बीम ऑफ लाइट हमें निकलने, आ, देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मतलब हमें एक, एक बीम ऑफ वाइट लाइट चाहिए। उसके बाद क्या बोला गया है, Now take a glass prism and allow the light from the slit to fall on one of its faces as shown in figure 11.5. तो मान लीजिए यहीं पे कार्डबोर्ड रखा हुआ होगा और उस कार्डबोर्ड के छोटे से छेद से ये जो वाइट लाइट है वो वाइट लाइट आ रहा है। बोला गया कि इस वाइट लाइट को आप एक prism पे फॉल कराइए, ठीक है, इंसिडेंट करवाइए। उसके बाद क्या होता है देखिए, Turn the prism slowly until the light that comes out of it appears on a nearby screen. फिर इस prism को अच्छे से एडजस्ट कीजिए और यहाँ पे एक स्क्रीन रख दीजिए ताकि जो भी इमर्जेंट रे है आप उसको देख पाए। वाइट लाइट आया, यहाँ पे रिफ्रैक्शन हुआ होगा, फिर से रिफ्रैक्शन हुआ होगा, तो यहाँ पे किस टाइप का लाइट देखने को मिलेगा उसको एक आप यहाँ पे स्क्रीन लगा के देखिए। तो व्हाट डू यू ऑब्जर्व, आप क्या ऑब्जर्व करेंगे? आप ऑब्जर्व करेंगे कि you will find a beautiful band of colours. आपको एक बैंड ऑफ कलर देखने को मिलेगा सात रंगों का, ठीक है, रेनबो कलर यहाँ पे देखने को मिलेगा। वाई डज दिस हैपन, तो ऐसा क्यों होता है, चलिए समझते हैं। The prism has probably split the incident white light into a band of colours. तो यहाँ पे आपको सात रंग देखने को मिला, आया तो था सिर्फ एक वाइट लाइट, सनलाइट आया हुआ था, लेकिन यहाँ पे आपको सेवन कलर देखने को मिला। इसका मतलब ये है कि इस prism ने क्या किया, इस prism ने स्प्लिट कर दिया इंसिडेंट वाइट लाइट को into a band of colours. समझ में आया? और ये जो हमारा टॉपिक था ना, Dispersion of white light by a glass prism, एक prism कैसे एक वाइट लाइट को डिस्पर्स करता है। डिस्पर्स करना मतलब बिखेर देना, स्कैटर कर देना, ठीक है। तो यही हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि एक prism ने वाइट लाइट को, अ, डिस्पर्स कर दिया। Note the colours that appear at the two ends of the colour band. तो ये जो आपको कलर बैंड देखने को मिला उसका दोनों एंड पे कौन सा कौन सा कलर है उसको आप नोट कीजिए। तो आप देखेंगे कि सबसे यहाँ पे टॉप में है रेड और सबसे नीचे में है वायलेट, ठीक है, और इनके बीच में भी कई सारे रंग हैं। तो कौन से कौन से रंग हैं, ये रहा। The various colours seen are violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ये सब कलर है। इसको याद करने का टेक्निक सबको ही पता है, जिसको बोलते हैं विबग्योर, V I B G Y O R, ठीक है। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिसको वो क्या करते हैं, ऊपर से लिख देते हैं V I B G Y O R, और यहाँ पे मिस्टेक हो जाता है। आपको क्या करना है, ये नीचे से क्रम है ये, ठीक है। आपको वायलेट, इंडिगो ये सब जो लिखना है नीचे से स्टार्ट करेंगे, समझे कि नहीं समझे? चलिए, the band of coloured components of a light beam is called its spectrum. तो किसी भी लाइट को जब बिखेरा जाता है, बिखेरने के बाद जो भी बैंड ऑफ कलर्स मिलता है, ठीक है, वो बैंड ऑफ कलर्स को क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रम बोलते हैं उस लाइट का। यहाँ पे वाइट लाइट का ये है स्पेक्ट्रम, समझे कि नहीं समझे? तो ये स्पेक्ट्रम टर्म याद रखिएगा, ये डेफिनेशन हो गया स्पेक्ट्रम का। ये जो बैंड ऑफ कलर्स मिला है, ठीक है, कलर्स का पट्टी, इसको बोलते हैं स्पेक्ट्रम।
और ये जो प्रोसेस है, the splitting of light into its component colours is called dispersion. ये जो प्रोसेस है, जिस प्रोसेस से ये लाइट पूरा बिखर गया अपने सेवन कंपोनेंट्स में, इस बिखरने का प्रोसेस या फिर फेनोमेनन को बोलते हैं डिस्पर्शन। बहुत इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा, डिस्पर्शन इस फेनोमेनन को बोलते हैं। स्पेक्ट्रम यहाँ पे जो बैंड ऑफ कलर्स है उसको बोलते हैं सिर्फ, समझे। अब चलिए रीजन समझते हैं कि ऐसा हुआ क्यों। तो you have seen that white light is disperse into its seven colour components by a prism. Why do we get this colours? हमने देखा कि एक वाइट लाइट सात रंगों में बिखर जाता है, तो हमें ये सात रंग क्यों देखने को मिलता है? Different colours of light bend through different angles with respect to the incident ray as they pass through a prism. Very important line है ये। यहाँ पे बोला गया है कि अलग-अलग कलर के लाइट अलग-अलग एंगल से बेंड होते हैं जब ये प्रिज्म से पास करते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि रेड कलर का लाइट सबसे कम बेंड हुआ है और जो वायलेट कलर का जो लाइट है वो सबसे ज़्यादा बेंड हुआ है, ठीक है। वही यहाँ पे लिखा हुआ है the light, the red light bends the least while the violet the most, ठीक है। Thus the rays of each colour emerge through different path and thus become distinct. इसका मतलब अलग-अलग लाइट अलग-अलग एंगल पे बेंड हुए हैं, जब ये बाहर निकलते हैं तो हमें अलग-अलग कलर देखने को मिलते हैं, समझ रहे हैं। Uh, thus the rays of each color emerge along different path and thus become distinct. It is the band of distinct color that we see in a spectrum. तो यही अलग-अलग कलर जो हम देखते हैं स्पेक्ट्रम में होता है। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि ये अलग-अलग एंगल पे बेंड क्यों करते हैं। हमने समझ लिया कि एक वाइट लाइट इन सब कलर से मिलके बना हुआ होता है। ये इन सब कलर देखने का रीज़न क्या है? डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के लाइट डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स पे बेंड होते हैं। अब हमें ये समझना होगा कि ये डिफरेंट एंगल पे बेंड क्यों होते हैं। तो इसका मेन रीज़न ये है कि देखिए, एक तो होता है एयर, एयर या फिर वैक्यूम, जहाँ पे एयर भी ना हो, ठीक है। यहाँ पे जो लाइट है, कोई भी कलर का लाइट हो, रेड लाइट हो, ब्लू लाइट हो, ग्रीन लाइट हो, वायलेट लाइट हो, ये सब एक ही स्पीड से ट्रैवल करते हैं। लेकिन जैसे ही कोई मीडियम आ जाए, चाहे वो पानी हो या फिर ग्लास हो, कोई भी मीडियम हो, उस मीडियम में जो लाइट का स्पीड है वो अलग-अलग कलर का अलग-अलग स्पीड होता है, ठीक है। तो किसी भी मीडियम में अलग-अलग स्पीड होने का वजह से ये सब लाइट अलग-अलग बेंड होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट एंगल से बेंड होते हैं। आप इसको यहाँ पे अप्लाई करके देख सकते हैं। यहाँ पे बाहर में हवा था, हवा में जो ब्लू लाइट है, येलो लाइट है, ग्रीन लाइट है, रेड लाइट है, सब मिक्स होकर वाइट लाइट की तरफ जा रहे थे, वाइट लाइट में जा रहे थे ये लोग, ठीक है। सब एक ही स्पीड से ट्रैवल कर रहे थे। लेकिन जैसे ही इन्होंने ग्लास में एंटर किया, वैसे ही सबका स्पीड चेंज हुआ। रेड लाइट फास्टेस्ट ट्रैवल करता है तो वो अपना आगे निकल गया, ठीक है। फिर जो सबसे स्लो ट्रैवल करता है वो थोड़ा ज़्यादा बेंड करके नीचे निकल गया, जो मीडियम ट्रैवल करता है वो बीच में रह गया, मीडियम स्पीड से जो ट्रैवल करता है। समझ रहे बात का गहराई? तो यही होगा इसका रीज़न कि अलग-अलग एंगल पे बेंड क्यों करते हैं, क्योंकि किसी भी मीडियम में डिफरेंट डिफरेंट कलर्स का जो लाइट है उनका स्पीड अलग-अलग होता है, ठीक है। आप एक बात को यहाँ पे याद कर लीजिए, ये जो रेड लाइट है या फिर रेड एंड वाले जो लाइट है, इन सब लाइट का जो वेवलेंथ होता है वो काफ़ी लार्ज होता है, और जो वायलेट लाइट है या फिर ब्लू एंड वाले जो लाइट है, इन सब का वेवलेंथ जो होता है वो काफ़ी स्मॉल होता है। फिलहाल के लिए इसको आप रट्टा मार लीजिए, ठीक है। इसका यूज़ हम आगे देखेंगे। वेवलेंथ क्या होता है आपको पता ही होगा कि, अ, ये अगर कोई वेव है, ठीक है, तो distance between two consecutive crest या फिर टू कंजिक्यूटिव ट्राउ का ये डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, वेवलेंथ बोलते हैं, जिसको लैम्डा से डिनोट करते हैं, याद होगा आपको। तो फिलहाल उतना डिटेल में नहीं जाते हैं, आप सिर्फ इतना याद कर लीजिए कि रेड इस वाले जो लाइट का वेवलेंथ काफ़ी लार्ज होता है या फिर लॉन्ग होता है, और इस वायलेट वाले, आ, लाइट का जो वेवलेंथ है वो काफ़ी स्मॉल होता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं इस टॉपिक पे बेस्ट क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा आपसे। तो इस बार के सैम्पल पेपर में ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ये देखिए। In the figure given below a narrow beam of white light is shown to pass through a triangular glass prism. एक white light glass prism से पास कर रहा है। After passing through the prism it produces a spectrum X Y on the screen. तो स्पेक्ट्रम एक्स वाई हमें देखने को मिलता है, ठीक है, व्हाइट लाइट पास कराया गया था। नेम द फेनोमेनन, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? तो इस फेनोमेनन को क्या बोलते हैं, आपको याद होगा, डिस्पर्शन, ठीक है। Question number two, state the colour seen at X and Y. तो एक्स कलर कौन सा है, वायलेट है, और वाई कौन सा है, रेड है, ठीक है। Question number three, why do different colours of white light bend at different angles through a prism. तो अलग-अलग कलर अलग-अलग एंगल्स पे क्यों बेंड होते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, आपको ये लिखना होगा, light rays of different colour travel with the same speed in vacuum and air, but in any other medium they any other medium जैसे कि ग्लास हो गया या फिर वाटर हो गया, they travel at different speeds and bend through different angles which leads to dispersion of light. समझ में आ गया, काफ़ी ईजी लैंग्वेज है कि एयर या फिर वैक्यूम में सभी कलर के लाइट एक ही स्पीड से ट्रैवल करते हैं, लेकिन किसी भी मीडियम में सबका स्पीड चेंज हो जाता है। स्पीड चेंज होने का वजह से अलग-अलग एंगल पे बेंड करते हैं और अलग-अलग एंगल पे बेंड होने का वजह से हमें डिस्पर्सन या फिर स्पेक्ट्रम देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए अब आप मूव करते हैं अगले टॉपिक पे। यहाँ पे एक और अच्छा सा एक्सपेरिमेंट दिया गया है, इसको देखते हैं। Isaac Newton was the first to use a glass prism to obtain the spectrum of sunlight. तो आइजैक न्यूटन ही वो पहले इंसान थे जिन्होंने सनलाइट का स्पेक्ट्रम को ऑब्टेन किया ग्लास प्रिज्म को यूज़ करके। मतलब ये जो एक्टिविटी है ये सबसे पहले आइजैक न्यूटन ही ने परफॉर्म किया था। He tried to split the colours of the spectrum of white light further by using another similar prism. लेकिन देखिए इन्होंने व्हाइट लाइट को बिखेर दिया सात रंगों में, तब भी इनको शांति नहीं मिला। इन्होंने और दिमाग लगाया, क्या दिमाग लगाया देखिए, ये देखिए ये था प्रिज्म, इन्होंने इसको बिखेर दिया सात रंगों में, ठीक है, मान लीजिए ये सात रंग निकले यहाँ से। फिर इन्होंने और एक प्रिज्म यहाँ पे लगा दिया और ये सातों रंगों को यहाँ से भी पास करवाया, ये देखने के लिए कि कहीं और भी ज़्यादा कलर ना मिल जाए, चौदह या फिर बीस तीस कलर ना मिल जाए यहाँ पे, ये दिमाग इन्होंने लगा दिया। लेकिन however he could not get any more colours, कोई उन्हें कलर देखने को नहीं मिला एक्स्ट्रा, वही सात रंग वापस फिर से मिले। He then placed a second identical prism in an inverted position with respect to the first prism. अब ये काफ़ी अच्छा लाइन है, देखिए क्या लिखा हुआ है, एक सेकेंड आइडेंटिकल prism इन्होंने रखा, वो भी उल्टे पोजीशन में फर्स्ट के रेस्पेक्ट में। मतलब अगर पहला वाला prism इस शेप में अगर होगा तो दूसरा वाला prism इन्होंने इस शेप में रखा उल्टे पोजीशन में, और अगर पहला वाला prism इस शेप में था तो इन्होंने दूसरा वाला prism को इन्वर्टेड शेप ऐसे करके रखा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हुआ क्या, ये था हमारा कार्डबोर्ड, कार्डबोर्ड से वाइट लाइट निकला था, इसको सेवन कलर में स्प्लिट कर दिया गया। तो सेवन कलर ना बना के सिर्फ दो ही कलर बनाते हैं, ऊपर वाला तो था रेड और नीचे वाला वायलेट, ठीक है। रेड सबसे कम बेंड हुआ क्योंकि इसका वेवलेंथ लॉन्ग है, वायलेट सबसे ज़्यादा बेंड हुआ क्योंकि इसका वेवलेंथ स्मॉल है। उसके बाद यहाँ से आ गया इमरजेंट रे, फिर इस इन्वर्टेड prism पे जब गिरते हैं तो अब ये सभी रे क्या होता है, कंबाइन होके वापस क्या दे देते हैं, एक वाइट लाइट दे देते हैं, ठीक है। स्क्रीन पे जो आपको देखने को मिलेगा एक सिर्फ वाइट लाइट देखने को मिलेगा। तो देखिए, he then place the second identical prism in inverted position with respect to the first prism as shown in figure. ये आप फिगर में भी देख पाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट डायग्राम है ये, ठीक है। बनाने का तरीका मैं आपको समझा ही दिया, वैसे करके आपको बनाना है। तो क्या हुआ उसके बाद, this allowed all the colours of spectrum to pass through second prism. जितने भी कलर थे स्पेक्ट्रम के वो सब सेकेंड prism से पास किए। He found a beam of white light emerging from other side of the second prism. तो उन्होंने पाया क्या कि सेकेंड prism के जो अदर साइड था यहाँ पे आप उनको सिर्फ एक वाइट लाइट देखने को मिला। तो this observation gave Newton the idea that sunlight is made up of seven colour. तो ये ऑब्जर्वेशन से इन्होंने कंक्लूड कर दिया कि सनलाइट जो है उसमें सिर्फ सात ही कलर है, ठीक है। चलिए, तो वाइट लाइट का डेफिनेशन क्या हो गया, any light that gives a spectrum similar to that of sunlight is often referred to as white light. समझे, ऐसा लाइट है जिसका स्पेक्ट्रम मतलब जिसको कलर स्प्लिट करने का बाद सेम सनलाइट जैसा स्पेक्ट्रम देखने को मिले, मतलब वही रेनबो कलर हमें देखने को मिले, तो वो उस लाइट को वाइट लाइट बोलेंगे, समझे। अब देखते हैं इसके ऊपर क्वेश्चन कैसा आएगा। तो देखिए क्वेश्चन आपसे पूछेंगे कि state the cause of dispersion of white light by a glass prism. तो डिस्पर्सन का कॉज तो यही लिखना होगा कि different colours of light bend through different angles with respect to incident ray as they pass through a prism, ठीक है, ये हो जाएगा इसका आंसर। उसके बाद इसी में ऐड किया गया है, how did Newton using two identical glass prism show that white light is made of seven colour. Newton ने कैसे शो किया कि वाइट लाइट जो है वो सात कलर से बना हुआ है। तो आपको क्या लिखना होगा, आपको यहाँ से लिखना होगा कि Newton placed the second identical prism in an inverted position with respect to first prism. उसके बाद this allowed all the colors of spectrum to pass through second prism. He found a beam of white light emerging from the other side of the prism. This observation gave Newton the idea that sunlight is made up of sunlight या फिर white light is made up of seven colors. समझे इतना? और इतना लिखने के बाद ये डायग्राम मस्ट है, यहाँ पे ये बनाना ही पड़ेगा आपको। तो ये डायग्राम आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा और साथ ही साथ इस डायग्राम को भी, ठीक है। चलिए, अब देखते हैं कि रेनबो का फॉर्मेशन कैसे होता है। सबसे पहले समझिए कि रेनबो होता क्या है। तो a rainbow is a natural spectrum. Rainbow भी क्या है, एक स्पेक्ट्रम है, मतलब बैंड ऑफ कलर्स है, वो भी नेचुरल स्पेक्ट्रम है ये, जो स्काई में बनता है आफ्टर अ रेन शावर, हल्का सा बारिश होने के बाद, ठीक है। तो हमने समझ लिया रेनबो होता क्या है। अब रेनबो बनता क्यों है, देखिए, it is caused by dispersion of sunlight by tiny water droplets present in the atmosphere. इसका मेन कॉज है डिस्पर्सन ऑफ सनलाइट। सनलाइट को बिखेर दिया जाता है। कौन, तो क्या आ, हमारे स्काई में क्या prism है क्या? नहीं, हमारे स्काई में prism नहीं है, बल्कि क्या है, टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स है। ये prism की तरह काम करते हैं और सनलाइट को बिखेर देते हैं, ठीक है। अब एग्जैक्टली होता क्या अभी समझेंगे। अब ये कहाँ बनता है? A rainbow is always formed in a direction opposite to that of the sun. अगर सन इस साइड है, मान लीजिए यहाँ पे अगर सन है और सनलाइट आ रहा है, तो आप अगर यहाँ पे खड़े हैं तो आपके आंखों में लाइट यहाँ से आएगा, मतलब आपको लगेगा कि रेनबो इधर फॉर्म हो रहा है, समझ रहे हैं? तो सन के ऑपोजिट साइड में हमेशा रेनबो फॉर्म होता है। इसके बाद देखिए अब यहाँ पे एग्जैक्टली होता क्या है। The water droplets act like small prism. जो एटमॉस्फेयर में वाटर ड्रॉपलेट्स है, टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स, ये सब prism की तरह काम करते हैं। अब देखिए यहाँ पे बहुत एक अच्छा सा लाइन है, क्या लिखा हुआ है, they refract and disperse the incident sunlight, then reflect it internally and finally refract it again when it comes out of the rain drop. काफ़ी सारा चीज़ हो गया यहाँ पे, फिर से समझते हैं। सबसे पहला क्या होता है, they refract and disperse the incident sunlight. Sunlight आया, ये एक मान लीजिए एक रेन ड्रॉप है, सनलाइट आया तो इस पॉइंट पे चूंकि ये एयर से वाटर में एंटर कर रहा है तो यहाँ पे रिफ्रैक्शन तो होगा ही, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या होता है, रिफ्रैक्शन हुआ मतलब यहाँ पे सनलाइट बेंड कर गया। अब बेंड करने का साथ साथ चूंकि ये एक prism की तरह भी काम कर रहा है तो यहाँ पे डिस्पर्सन भी हो जाएगा, मतलब वो अपने कंपोनेंट कलर में स्प्लिट भी हो जाएगा सात रंगों में। उसके बाद क्या होता है देखिए, they refract and disperse the incident sunlight. यहाँ समझ में आ गया, सनलाइट को रिफ्रैक्ट भी करते हैं, डिस्पर्स भी करते हैं। उसके बाद क्या होता है, दे रिफ्लेक्ट इट इंटरनली. यहाँ पे आने के बाद ये सातों रंग यहाँ पे टोटल रिफ्लेक्शन हो जाता है। याद रखिएगा ये रिफ्लेक्शन है। रिफ्लेक्शन में क्या होता है कि लाइट टकराने के बाद वापस चला जाता है। रिफ्लेक्शन में क्या होता है कि लाइट टकराने के बाद अंदर एंटर करता है, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल रिफ्लेक्शन हो जाता है। And finally refract it again when it comes out of the rain drop. और जब ये सब लाइट जब यहाँ से बाहर आने को होते हैं तो फिर डेंसर से रेयरर की तरफ जब मूव कर रहे हैं तो फिर से यहाँ पे क्या होता है, रिफ्रैक्शन हो जाता है, ठीक है। और जो सातों रंगों है वो यहाँ पे हमारे आंखों तक पहुँचते हैं और हमें लगता है कि यहाँ पे क्या फॉर्म हुआ है, रेनबो फॉर्म हुआ है, समझे। तो ये जो लाइन है ये काफ़ी यहाँ पे सबसे मेन लाइन है, यहाँ से यहाँ तक अच्छे से तैयार कर लीजिएगा इस पूरे पैरा को ही। You can also see a rainbow on a sunny day when you look at the sky through a waterfall और through a water fountain with the sun behind you. आप रेनबो को एक सनी डे में भी देख सकते हैं, जब आप किसी वाटरफॉल या फिर वाटर फाउंटेन, किसी झरने से होके स्काई की तरफ देखें तो आपको लगेगा कि वहाँ पे भी रेनबो फॉर्म हुआ है, ठीक है। चलिए तो ये हमने समझ लिया। रेनबो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ये डायग्राम के साथ प्रैक्टिस कीजिएगा। आगे मूव करते हैं, अगला टॉपिक है Atmospheric refraction. सबसे पहले समझते हैं Atmospheric refraction का मतलब क्या है, ठीक है। इसका डेफिनेशन देखते हैं। तो इसका डेफिनेशन ये है, the refraction of light while passing through earth's atmosphere is called atmospheric refraction. ठीक है, मतलब देखिए ये, अ, यहाँ पे समझिए, ये मान लीजिए अर्थ है और ये हो गया अर्थ का एटमॉस्फेयर, ठीक है। मतलब यहाँ पे कई सारे गैसेस होंगे, nitrogen, oxygen, dust particle, clouds वगैरह, ये सब चीज़ होंगे इन, इस लेयर में, ठीक है। और यहाँ पे है वैक्यूम, ठीक है, स्पेस। तो मतलब ये एक लाइटर है, एक मीडियम जो है ये एक लाइटर मीडियम की तरह काम करेगा और ये जो है ये डेंसर मीडियम की तरह काम करेगा। तो जब सनलाइट या फिर कोई भी लाइट जब अर्थ पे रीच करता है तो वो एटमॉस्फेयर से होकर गुजरता है, तो यहाँ पे उसको क्या हो जाता है, उसका रिफ्रैक्शन हो जाता है, क्योंकि वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में आ रहा है, ठीक है। और इसी रिफ्रैक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, चूंकि ये रिफ्रैक्शन एटमॉस्फेयर करवा रहा है तो इसको हम लोग बोलते हैं Atmospheric refraction. समझे कि नहीं बात का गहराई? तो यही हो जाएगा इसका आंसर। अगर इसका डेफिनेशन को एग्जाम में पूछे तो आपको लिखना होगा the refraction of light while passing through earth's atmosphere is called atmospheric refraction. ठीक है, इतना कर लेंगे। चलिए अब आते हैं इसके इफेक्ट कहाँ कहाँ देखने को मिलता है। तो दो चीज़ों में इसका इफेक्ट देखने को मिलता है। सबसे पहला है Twinkling of stars और दूसरा है advance sunrise and delayed sunset. तो एक एक करके सबको समझते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Twinkling of stars. तो इसमें हमें दो टॉपिक पढ़ना है Twinkling of stars में। पहला तो है apparent position of star, apparent position of star, और दूसरा जो है वो है, अ, Twinkling of star. Stars twinkle क्यों करते हैं वो समझना है। चलिए एक एक करके पहले सबको समझ लेते हैं, उसके बाद हम बुक में जो लिखा हुआ है उसको पढ़ के बता देंगे। देखिए हमें पता है ये है अर्थ सरफेस, अर्थ है ये, और इसके ऊपर ये हो गया एटमॉस्फेयर का लेयर। एटमॉस्फेयर में क्या-क्या चीज़ होंगे? नाइट्रोजन गैस हो गया, ऑक्सीजन गैस हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड, डस्ट पार्टिकल्स, ठीक है, और स्मोक्स, स्मोक होंगे यहाँ पे, ठीक है, क्लाउड होंगे, वाटर ड्रॉपलेट्स, ये सब चीज़ यहाँ पे होंगे। तो इस वजह से ये डेंसर मीडियम है और ये रेयरर मीडियम है। और ये मान लीजिए कोई स्टार है, स्टार चाहे तो यहाँ पे बना सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे भी बना सकते हैं। चलिए यहाँ पे बनाते हैं।
कैसा बन गया। चलिए मान लीजिए ये स्टार है, स्टार से लाइट आ रहा है यहाँ पे, तो जैसे ही ये स्टार का लाइट एटमॉस्फेयर में एंटर करता है तो यहाँ पे जानते हैं आप क्या हो जाएगा, रिफ्रैक्शन हो जाएगा। रिफ्रैक्शन की वजह से ये लाइट अपना डायरेक्शन बेंड कर लेगा यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे कोई अगर इंसान खड़ा है तो उसको लगेगा कि ये लाइट कहाँ से आ रहा है, दिमाग इसका बैकवर्ड इमेज प्रोड्यूस कर लेगा, उसको लगेगा कि ये लाइट, ये स्टार यहाँ पे है और लाइट यहाँ से आ रहा है, ठीक है। मतलब जब हम स्टार को देखते हैं तो हमें लगता है स्टार यहाँ पे है, लेकिन एक्चुअल में वो स्टार यहाँ पे है। तो इसको हम लोग बोलते हैं apparent position of the star, ठीक है। स्टार थोड़ा शिफ्ट हो जाता है, थोड़ा ऊंचा दिखता है हमें, तो इतना बात को याद रखिएगा आप, ठीक है। चलिए और देखिए, तो ये हमने समझ लिया एपरेंट पोजीशन। अब स्टार्ट करते हैं ट्विंकलिंग, स्टार्स टिमटिमाते हुए नज़र क्यों आते हैं। तो अब देखिए, अब इसको यहाँ पे जो ये इतना रीज़न है, इतना रीज़न इसको हम जूम करते हैं, ठीक है। इसको अगर हम जूम करें तो ये मान लीजिए है अर्थ, अर्थ सरफेस, पूरा गोला नहीं बना रहे, सिर्फ इतना सा बना रहे हैं, और यहाँ पे कोई इंसान खड़ा है और ये है अर्थ का एटमॉस्फेयर, ठीक है। सिर्फ इतना सा पार्ट को जूम करके यहाँ पे बड़ा सा बना रहे हैं। यहाँ से आ रहा है दूर से कहीं से स्टार लाइट आ, मान लीजिए ये स्टार है, ठीक है, यहाँ से लाइट आ रहा है। तो देखिए यहाँ से आने का बाद यहाँ पे रिफ्रैक्शन तो होगा, ये हमें पता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पे लाइट स्ट्रेट ऐसा ट्रैवल कर जाएगा। अब एटमो-, एटमॉस्फेयर का जो लेयर है इसमें भी कई सारे डिफरेंसेस है। यहाँ पे किसी लेयर पे नाइट्रोजन ज़्यादा होगा, ऑक्सीजन ज़्यादा होगा, किसी लेयर में डस्ट पार्टिकल्स ज़्यादा होंगे, किसी लेयर में स्मोक ज़्यादा होगा, किसी लेयर में क्लाउड्स होंगे, ठीक है। और विंड भी बहता रहता है, प्लस हीट का वजह से जो कहीं कहीं पर डेंसिटी ज़्यादा हो जाता है, कहीं कहीं पर डेंसिटी कम हो जाता है। तो ये भी जो लेयर है ना पूरा एटमॉस्फेयर का, ये ऐसा नहीं है कि पूरा यूनिफॉर्म है, यहाँ पे भी कहीं पर डेंसिटी ज़्यादा है, कहीं पर डेंसिटी कम है। इस वजह से यहाँ पे बार बार रिफ्रैक्शन होता है। ये लाइट यहाँ पे बेंड करेगा, फिर यहाँ पे बेंड करेगा, ठीक है। ऐसे ऐसे बार बार यहाँ पे रिफ्रैक्शन होगा, डिपेंडिंग करेगा कि इस कंडीशन पे वो ट्रैवल कर रहा है, ठीक है। तो ऐसे कर करके ये आँख में पहुँचता है। इतना समझे आप, यहाँ पे भी रिफ्रैक्शन हो रहा है। चलिए अब हमने समझा कि यहाँ पे भी रिफ्रैक्शन हो रहा है, लेकिन अभी भी समझ में नहीं आया कि स्टार्स ट्विंकल क्यों करते हैं। अब ज़रा इस रीजन को और एक बार जूम करके देखते हैं, ठीक है, हमारे आंखों में लाइट कैसे पहुंचता है। देखिए ये मान लीजिए है अर्थ सरफेस और यहाँ पे कोई इंसान का ये मान लीजिए आँख है, ठीक है, मान लीजिए ये आँख है और यहाँ से स्टार से सिर्फ ये वाला जो लाइट है हम सिर्फ इसको शो करेंगे, ठीक है, इतना दूर वाला लाइट को जो आंखों में गिर रहा है। तो मान लीजिए स्टार से चार पांच लाइट का रेस यहाँ पे आ रहे हैं, ऐसे ऐसे आ रहे हैं, ठीक है। अब, अब एटमॉस्फेयर का कंडीशन अगर चेंज हो जाए, हवा बह गया या फिर कोई गैस आ गया वहाँ पे, तो मान लीजिए कि ये, ये जो लाइट रे है ये इधर की तरफ बेंड कर गया, ठीक है, और ये जो लाइट है ये इधर की तरफ बेंड कर गया। अब आँखों में सिर्फ दो ही रेज आएँगे, समझ रहे हैं? और कभी-कभी क्या होगा कि ये चारों के चारों रेज आँखों में आ जाएँगे। तो जब आँखों में ये चारों रेज आएँगे एक साथ तो हमें लगेगा कि ये स्टार थोड़ा ब्राइट है। अगर कभी-कभी आँखों में सिर्फ दो ही रेज या फिर सिर्फ एक ही रेज या फिर एक भी रे नहीं पहुँचे तो ये स्टार थोड़ा फेंट हमें नज़र आएगा। कभी-कभी तो ये स्टार हमें ब्राइट नज़र आएगा, कभी-कभी फेंटर नज़र आएगा, ठीक है, धीमा नज़र आएगा। तो ये ब्राइट फेंट होते रहता है, होते रहता है, और इस वजह से हमें सेंसेशन होता है कि स्टार क्या हो रहा है, टिमटिमा रहे हैं। लेकिन क्या असलियत में स्टार टिमटिमाते हैं? नहीं। अगर कोई एस्ट्रोनॉट एटमॉस्फेयर के बाहर जाके इसको देखे तो ये सन की तरह ही दिखेगा, टिमटिमाता हुआ नज़र नहीं आएगा। ये सिर्फ because of Atmospheric refraction का वजह से ही ये हमें टिमटिमाता हुआ नज़र आता है। समझे कि नहीं इतना? चलिए अब देखते हैं बुक में क्या लिखा हुआ है, यहाँ से एक बार पढ़ के देखते हैं। तो ये डायग्राम भी आप प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। ये सब डायग्राम आपको समझ में आ गया होगा। चलिए देखिए यहाँ पे क्या क्या लिखा हुआ है। सबसे पहला लाइन है, the twinkling of star is due to atmospheric refraction of star light. Star से जो लाइट आता है उसका Atmospheric refraction हो जाता है, इस वजह से स्टार ट्विंकल करते हुए नजर आते हैं। ये लाइन समझ में आ गया, कुछ अंडरलाइन मत कीजिएगा, सिर्फ समझते चलिए। हाँ, क्या अंडरलाइन करना है हम अभी बता देंगे। The star light on entering the earth atmosphere undergoes refraction continuously before it reaches the earth. तो स्टार लाइट जब एटमॉस्फेयर में पहुंचता है तो वहाँ पे लगातार उसका रिफ्रैक्शन होता है अर्थ पे पहुंचने से पहले। समझ में आ गया। The atmospheric refraction occurs in a medium of gradually changing refractive index. तो ये जो एटमॉस्फेयर है ना, हमें पता है कि इसका डेंसिटी चेंज हो रहा है, कहीं पर डेंसिटी ज़्यादा है, कहीं पर डेंसिटी कम है, विंड स्पीड, हीट, ये सबसे प्रेशर, ये सबसे डिपेंड करता है कि इसका डेंसिटी कहीं पर ज़्यादा है कहीं पर कम है। तो इसको हम लोग लाइट के रिस्पेक्ट में कैसे बोलते हैं कि इस मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो चेंज हो रहा है, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है हम पहले अच्छे से समझा चुके हैं, तो अभी नहीं समझाते, टाइम लग जाएगा उसमें। ये देखिए, तो Atmospheric refraction होता है क्योंकि वहाँ पे इस मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो लगातार चेंज हो रहा है। वो यहाँ पे लिखा हुआ है डेंसिटी चेंज हो रहा है, मतलब यहाँ पे लिखा हुआ है changing refractive index. Since the atmosphere bends the starlight towards the normal, तो एटमॉस्फेयर स्टारलाइट को टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड करता है, यहाँ पे हमने देखा था। तो the apparent position of the star is slightly different from its actual position. तो जो स्टार का हमें पोजीशन दिखता है वो अलग होता है एक्चुअल पोजीशन से। ये देखिए यहाँ से स्टारलाइट आ रहा था, ये बेंड कर गया यहाँ पे, और इसको हम बैकवर्ड प्रोड्यूस करेंगे तो हमें लगेगा स्टार यहाँ पे, इसको बोलते हैं अपरेंट स्टार पोजीशन, समझ रहे हैं। और यहाँ पे, आ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इंक्रीजिंग, जैसे जैसे नीचे आ रहे हैं, जैसे जैसे आप यहाँ से नीचे आते जाइएगा वैसे वैसे डेंसिटी बढ़ता जाएगा, डेंसिटी बढ़ता जाएगा मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ता जाएगा।
अब देखिए, तो ये हमने समझ लिया एपरेंट पोजीशन, यहाँ तक तो ये फेनोमेनन हमने समझा। अब आते हैं ट्विंकलिंग पे। तो ट्विंकलिंग यहाँ से लिखा गया है। Further Further, this apparent position of the star is not stationary but keeps on changing slightly since the physical condition of the earth atmosphere are not stationary. तो वही बात लिखा हुआ है, चूंकि ये अर्थ एटमॉस्फेयर का फिजिकल कंडीशन सेम नहीं रहता है, हवा बहता है, ठीक है, स्मोक कभी बढ़ जाता है, डस्ट पार्टिकल्स, क्लाउड्स, ये सब चेंज होता रहता है। इस वजह से जो एटमॉस्फेरिक कंडीशन चेंज होने का वजह से ये जो एपरेंट पोजीशन है ये भी फिक्स नहीं रहता, ये भी हल्का हल्का चेंज होता रहता है, ठीक है। तो कभी डल कभी ब्राइट दिखता रहेगा। अब देखिए, ये रहा, since, since the stars are very distant they approximate point size sources of light. अब चूंकि स्टार्स काफ़ी दूर है तो ऐसा हमें लगता है कि ये लोग क्या है, point size sources of light है, एक पॉइंट की तरह है, ठीक है, और ये पॉइंट से लाइट आ रहा है, ऐसा हमें लगता है ये, ठीक है। As the path of rays of light coming from the star goes on varying slightly, the apparent position of the star fluctuates and the amount of star light entering the eye flickers. The star sometimes appear brighter and at some other time fainter, which is the twinkling effect. अब ये सबसे मेन लाइन है यहाँ पे, देखिए। तो चूंकि जो path of rays of light, जो लाइट का जो रास्ता है जो स्टार से आ रहा है वो थोड़ा थोड़ा चेंज होता रहता है, ठीक है, ये वाला इफेक्ट को बोला गया है, इसका पाथ चेंज होता रहता है। द एपरेंट पोजीशन भी, ये भी फ्लक्चुएट होता रहेगा एपरेंट पोजीशन, ठीक है। और इसके साथ साथ the amount of light entering our eye, वो लाइट जो हमारे आंखों में एंटर कर रहा है, ये वाला इफेक्ट, कभी ज़्यादा लाइट एंटर करता है तो ब्राइट दिखता है, कभी कम लाइट एंटर करता है तो हमें ये स्टार फेंट, थोड़ा धीमा दिखने लगता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्विंकलिंग इफेक्ट बोलते हैं। समझे कि नहीं समझे? बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा समझा दिए, इसको यहाँ से आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि why don't the planets twinkle, planets twinkle क्यों नहीं करते हैं? अगर हम प्लैनेट्स को टेलीस्कोप्स का हेल्प से दे, से देखें तो वो ट्विंकल करते हुए नजर नहीं आएंगे। क्यों ऐसा? इसलिए है, देखिए पहले समझा देते हैं फिर पढ़ लेंगे। प्लैनेट्स जो है वो काफ़ी नियर होते हैं और इनका साइज थोड़ा बड़ा दिखेगा कंपेयर टू स्टार्स, ये बात समझे। तो इसका मतलब हम लोग प्लैनेट्स को, ये है प्लैनेट्स, ये है स्टार्स, इस तो पहला बात हम क्या बोले, चूंकि ये नियर है उसलिए थोड़े बड़े दिखते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं एक्सटेंडेड, इसको हम लोग क्या बोले थे, पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्सटेंडेड सोर्स ऑफ लाइट।
ठीक है। अब एक्सटेंडेड सोर्स ऑफ लाइट है मतलब ये काफ़ी सारा पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट से बना हुआ होगा। यहाँ पे काफ़ी सारे ऐसे ऐसे पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट हम लोग यहाँ पे कंसिडर कर लेते हैं। इन सबसे क्या निकल रहा है, लाइट निकल रहा है, समझे। अब इसके बाद क्या होगा, देखिए अब ये सब यहाँ से लाइट निकलेगा, फिर वैसे ही एटमॉस्फेयर में एंटर करेगा, फिर वो जिगजैग पाथ फॉलो करेगा, फिर वही हमारे आँखों वाला इफेक्ट, कभी आँखों में पाँच रेज आएँगे, कभी दो रेज, कभी एक रेज, तो कभी ब्राइट तो कभी डल, ऐसा हमें अपीयरेंस होगा, ठीक है। ऐसे करके इस, ये भी लाइट ऐसा कुछ होगा, ये भी लाइट कुछ ऐसा होगा, सब में ये भी टिमटिमाते हुए नजर आएँगे, ये भी टिमटिमाते हुए नजर आएँगे, ये भी ट्विंकल करेंगे, ये भी ट्विंकल करेंगे, सब ट्विंकल करने लग जाएँगे और ले देके जो ओवरऑल इफेक्ट है वो क्या हो जाएगा, नल हो जाएगा, ठीक है, नलीफाई, मतलब हमें लगेगा कि ये लगातार सभी ग्लो कर रहे हैं, कोई टिमटिमा नहीं रहा है, समझ रहे बात का गहराई। तो इसीलिए प्लैनेट्स ट्विंकल करते हुए नजर नहीं आते, लेकिन वो ट्विंकल करते हैं, समझे। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, the planets are much closer to the earth and are thus seen as extended sources. पहला बात लिखा हुआ है कि प्लैनेट्स अर्थ के काफ़ी पास होते हैं, इसलिए हम इसे एक्सटेंडेड सोर्स ऑफ लाइट मान लेते हैं। एक्सटेंडेड सोर्स मतलब if we consider a planet as a collection of a large number of point size sources of light, हम मान लेते हैं कि प्लैनेट जो है वो कई सारे point size sources of light से बना हुआ है। तो इससे क्या होता है कि the total variation in the amount of light entering our eye from all the individual point size sources will average out to zero, thereby nullifying the twinkling effect. तो हर कोई, हर, हर पॉइंट सोर्स जो है वो टिमटिमाना स्टार्ट कर जाएगा, तो हमारे आँखों, हमारा आँख जो है वो परसेप्ट नहीं कर पाएगा कि कौन टिमटिमा रहा है कौन नहीं, हमें लगेगा कि ये सभी लगातार ग्लो कर रहे हैं, समझ रहे हैं। वो यहाँ पे लिखा हुआ है एक एक करके कितना कितना लाइट आ रहा है वो सब का एवरेज जीरो हो जाएगा और हमें लगेगा कि वो लगातार ग्लो कर रहा है, ठीक है। तो नलीफाई हो जाएगा ट्विंकलिंग इफेक्ट, समझे कि नहीं। तो ये आपको यहाँ से तैयार कर लेना है। तो देखिए आपको बता देते हैं क्या क्या अंडरलाइन करना है। सबसे पहले तो आप इसका डेफिनेशन लिख लीजिएगा कहीं पर, ठीक है। उसके बाद देखिए Twinkling of stars में ऐसे ऐसे आपको अंडरलाइन करना है। यहाँ तक आपको अपरेंट पोजीशन समझाया गया है, उसके बाद यहाँ से ट्विंकलिंग इफेक्ट समझाया गया है फर्दर के बाद से, ठीक है। उसके बाद why don't the planets twinkle, इसका आंसर यहाँ तक है, यहाँ तक, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए एक टॉपिक यहाँ पे और है, advance sunrise and delayed sunset, इसको कवर करते हैं। देखिए Advance sunrise मतलब सनराइज हुआ नहीं है लेकिन आपको सन दिख रहा है, इसको बोलते हैं Advance sunrise. Delayed sunset मतलब सनसेट हो चुका है लेकिन फिर भी आपको सन दिख रहा है। तो ऐसा कैसे होता है, देखिए the sun is visible to us about two minutes before the actual sunrise and two minutes after the actual sunset. ये भी होता है because of atmospheric refraction. Sun अभी राइज नहीं हुआ है लेकिन दो मिनट पहले हमें दिख जाता है सन, और सनसेट हो चुका है लेकिन फिर भी हमें दो मिनट तक सन दिखता रहता है। तो ये होता क्यों है, because of atmospheric refraction, ठीक है। अब एक्चुअल सनराइज और सनसेट क्या होता है? By actual sunrise we mean the actual crossing of the horizon by the sun.
होराइजन पता है आपको, क्षितिज जिसको बोलते हैं, जहाँ पे धरती और आसमान मिलता हो, ऐसा लगता हो कि यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, उसको होराइजन बोलते हैं। तो अगर सन इसके ऊपर आ जाए तो उसको बोलते हैं एक्चुअल सनराइज, ठीक है, या फिर सन इसके नीचे आ जाए तो उसको बोलते हैं एक्चुअल सनसेट। अब यहाँ पे समझ लेते हैं ये यहाँ पे कैसे होता है। देखिए ये यहाँ पे अच्छा सा डायग्राम यहाँ पे बनाया हुआ है, इसी को जूम कर लेते हैं। तो ये देखिए अर्थ है और ये अर्थ के ऊपर ये हो गया एटमॉस्फेयर और यहाँ पे एक बच्चा खड़ा है। ये मान लीजिए सनराइज़ का समय है, सन अभी यहीं पर है, तो सन का रेज यहाँ अभी सन उगा नहीं है, एक्चुअल सनराइज़ हुआ नहीं है, तो सन का जो रेज है वो यहाँ से आ रही है। जैसे ही एटमॉस्फेयर में उसने एंटर किया, यहाँ पे रिफ्रैक्शन हो जाएगा और इस वजह से ये बेंड कर जाएगा टुवर्ड्स द नॉर्मल और आंखों में पहुँच जाएगा। लेकिन हमारा दिमाग क्या इंटरप्रेट करेगा, हमारा दिमाग इंटरप्रेट करेगा कि ये लाइट कहाँ से आ रहा है, इसी को बैकवर्ड प्रोड्यूस कर देंगे, हमें लगेगा कि लाइट यहाँ से आ रहा है, तो हमें सन यहाँ पे दिखता हुआ नजर आएगा, समझ रहे हैं। तो इसको बोलते हैं apparent position of the sun, तो इसी को बोलते हैं Advance sunrise. सिमिलरली इवनिंग के टाइम में क्या होगा, मान लीजिए सन ढल चुका है यहाँ पे, ठीक है, अब अभी भी यहाँ से सन से लाइट आ रहा है और रिफ्रैक्ट होके हमारे आंखों में पहुँच रहा है, लेकिन हमारा दिमाग इसको बैकवर्ड प्रोड्यूस करके कहाँ पे समझेगा, सन समझेगा कि सन यहाँ पे है। तो सनसेट हो चुका है लेकिन सन हमें अभी भी दिख रहा है, तो इसको बोलते हैं delayed sunset, ठीक है। तो लगभग दो मिनट का गैप होता है इन सब फिनोमिनन में। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है इसको एक्सप्लेन करने के लिए कि ऐसा क्यों होता है Advance sunrise और delayed sunset, तो आपको लिखना होगा, जितना अंडरलाइन किया हुआ है उतना तो लिखना ही होगा, बिकॉज ऑफ Atmospheric refraction. इसके बाद लिखेंगे कि when the sun is below the horizon, जब सन होराइजन के नीचे है तो the rays have to pass from rarer to denser medium. यहाँ से जो रेज आ रहा है इसको रेयरर से डेंसर मीडियम में पास करना पड़ रहा है। So rays bend towards the normal, इसलिए जो जो रे है वो टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड होते हैं। As a result the sun appears higher than its actual position, ठीक है, इतना लिख देंगे। तो इसको आप भी नोट डाउन कर लीजिएगा कहीं साइड में। चलिए, और क्वेश्चन एक ये भी बनता है, आपसे पूछेंगे कि Atmospheric refraction के कारण कौन दो फेनोमेनन होता है, तो आपको लिखना होगा Twinkling of stars और दूसरा लिखना होगा advance sunrise and delayed sunset, ठीक है, याद रखिएगा। एक मार्क्स के क्वेश्चन में भी पूछते हैं कि Twinkling of stars क्यों होता है, तो आपको ये वर्ड एग्जैक्ट देना होगा बिकॉज ऑफ Atmospheric refraction, ठीक है, यहाँ पे भी Atmospheric refraction. चलिए अब स्टार्ट करते हैं आखिरी टॉपिक जो कि है Scattering of light. अब स्टार्ट करते हैं Scattering of light, ठीक है, चलिए समझते हैं। देखिए मान लीजिए ये कोई एक छोटा सा पार्टिकल है। पार्टिकल मतलब हो सकता है ये नाइट्रोजन गैस का पार्टिकल हो, ऑक्सीजन गैस का पार्टिकल हो, या फिर कोई डस्ट पार्टिकल हो, या फिर वाटर ड्रॉपलेट्स क्लाउड्स का कोई पार्टिकल हो, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। ये छोटा सा पार्टिकल है ये। इस पे जब लाइट रे गिरेगा तो क्या होगा, देखिए ये एक छोटा सा पार्टिकल, मान लीजिए यहाँ पे कोई लाइट रे इस पे आके गिरा, तो ये क्या करेगा, ये पार्टिकल उस लाइट रे को हर डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट कर देगा, बिखेर देगा। तो इसी फेनोमेनन को बोलते हैं Scattering of light. तो इसका डेफिनेशन हो जाएगा the reflection of light from an object in all direction is called scattering of light. समझ गए, किसी भी ऑब्जेक्ट द्वारा उस लाइट को रिफ्लेक्ट कर देना सभी डायरेक्शन में, इसी को बोलते हैं Scattering of light. समझे। चलिए अब Scattering of light के ऊपर कुछ फेनोमेनन हम लोग पढ़ेंगे। एक है Tyndall effect, इसके बारे में आपने क्लास नाइन में पढ़ा होगा। Tyndall effect भी Scattering of light ही है, बस डिफरेंस इसमें यही है कि इसमें कोलॉइडल पार्टिकल्स का यूज़ होता है। ठीक है, आपने पढ़ा होगा क्लास नाइन में कोलाइडल पार्टिकल्स क्या होते हैं, काफ़ी छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं जो लिक्विड में सस्पेंडेड रहते हैं, सेटल नहीं होते हैं। इसका एग्जाम्पल होता है मिल्क के पार्टिकल्स, आपका जो ब्लड हो गया, ठीक है, मडी वाटर, ये सब कोलाइडल सॉल्यूशन के एग्जाम्पल है। तो आपने नोटिस भी किया होगा या फिर क्लास नाइन में भी पढ़ा होगा कि अगर हम क्लियर वाटर से जब लाइट को पास करते हैं तो यहाँ पे लाइट कहाँ से गुजरा वो नहीं दिखेगा आपको, सीधा लाइट बाहर आ गया वो नज़र आएगा। ठीक है, एकदम क्लियर वाटर होगा तो ये। और वही आप अगर एक ग्लास दूध है यहाँ पे, उसमें मान लीजिए आप लाइट को भेज रहे हैं तो आपको दिखेगा कि ये लाइट हाँ यहाँ से गुजर रहा है और यहाँ से बाहर निकल रहा है। तो यहाँ पे हमें लाइट क्यों देखने को मिला अंदर में, इसलिए देखने को मिला क्योंकि यहाँ पे जो कोलाइडल पार्टिकल्स थे उन्होंने लाइट को स्कैटर कर दिया। ठीक है, और इसी को बोलते हैं Tyndall effect. तो Tyndall effect का डेफिनेशन क्या हो जाएगा, the phenomenon of scattering of white light by colloidal particles is known as Tyndall effect. ये ये भी Scattering of white light है, लेकिन यहाँ पे कोलाइडल पार्टिकल्स जो है वो स्कैटर करते हैं, इसलिए इसको Tyndall effect के नाम से जाना जाता है। समझे इतना? चलिए, तो अभी तक हमने Tyndall effect क्या होता है वो समझ लिया। अब इसके बात करते हैं दो एग्जाम्पल्स के। आपने देखा होगा कि कोई एक स्मोक फील्ड रूम हो, ठीक है, जिसमें काफ़ी स्मोक हो, तो वहाँ पे अगर सनलाइट आ रहा है तो उस सनलाइट का रास्ता हमें दिख जाता है, बीम ऑफ सनलाइट का रास्ता दिख जाता है। क्यों? क्योंकि उस रूम में जितने भी स्मोक के पार्टिकल्स है वो सब क्या करते हैं, लाइट को स्कैटर कर देते हैं। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल हो गया Tyndall effect का। और दूसरा एग्जाम्पल है, Tyndall effect can also be observed when sunlight passes through a canopy of a dense forest. Here tiny water droplets in the mist scatter light. घने जंगल में जो कैनोपी होता है, ठीक है, कैनोपी समझते हैं, ठीक है, यहाँ से कोई छेद उद होगा, इसको कैनोपी बोलते हैं। तो कैनोपी से अगर एक दो सन का बीम आ रहा है तो उसका वो सनलाइट का भी जो रास्ता है वो दिखता है। क्यों दिखता है? क्योंकि यहाँ पे जो टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स है हवा में, वो लाइट को स्कैटर कर देते हैं वहाँ पे। तो ये टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स और यहाँ पे जो स्मोक के पार्टिकल्स है ये सब कोलाइडल पार्टिकल्स की तरह काम कर रहे हैं और ये सब लाइट को स्कैटर कर रहे हैं। ठीक है, तो इस टॉपिक से आपको क्या क्या प्रिपेयर करना है। सबसे पहले हमने समझा Scattering of light का डेफिनेशन, ये होता क्या है। फिर Scattering of light का एप्लीकेशन देखा सबसे पहले Tyndall effect में। ठीक है, इसका डेफिनेशन तैयार करना है और एग्जाम्पल, बस ये तीन चीज़ अभी हमने कवर किया है। आगे मूव करते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे हमें समझना होगा कि कौन सा कलर का लाइट स्कैटर होगा। The colour of scattered light, the colour of the scattered light depends on the size of the scattering particles. वो पार्टिकल का साइज छोटा है या फिर बड़ा है या फिर उससे भी बड़ा है, साइज पे डिपेंड करेगा कि वो लाइट, कोई लाइट अगर यहाँ पे आके टकराता है तो कौन सा लाइट, कौन सा कलर का लाइट रिफ्लेक्ट होगा। ठीक है, ये डिपेंड करता है साइज पे। तो अगर अगर कोई पार्टिकल का साइज बहुत छोटा है तो वो ब्लू लाइट स्कैटर करता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अगर कोई पार्टिकल का साइज थोड़ा लार्ज है, इससे बड़ा है, तो वो रेड लाइट स्कैटर करेगा, समझे, इसको याद रखिएगा। और अगर कोई पार्टिकल का साइज इससे भी बड़ा है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, व्हाइट लाइट को स्कैटर कर देगा। तो ये तीन पॉइंट आपको याद रखना है यहाँ से, समझे। और जब हमने डिस्पर्सन पढ़ा था तो याद है आपको विबग्योर हमने याद किया था, ठीक है, यहाँ पे जो विबग्योर बना था V I B G Y O R, तो आपको मैंने बोला था जो ब्लू एंड वाला लाइट है इनका जो वेवलेंथ होता है वो काफ़ी स्मॉल होता है, और जो रेड है, रेड कलर का लाइट, उसका वेवलेंथ लार्ज होता है। तो ये बात भी आप याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए एक बार पढ़ लेते हैं। The colour of the scattered light depends on the size of the scattering particles, ठीक है, समझ में आ गया। वेरी फाइन पार्टिकल्स मतलब बहुत छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं वो स्कैटर मेनली ब्लू लाइट, वो ब्लू लाइट को स्कैटर करते हैं। While particles of larger size scatter light of longer wavelength, वो पार्टिकल जो बड़े साइज के होते हैं वो लंबे वेवलेंथ वाले लाइट को स्कैटर करते हैं। लंबे वेवलेंथ का मतलब याद है आपको, हमने याद किया था V I B G Y O R, तो जो रेड एंड वाला है ना, रेड लाइट, उसको यहाँ पे बोला जा रहा है लॉन्गर वेवलेंथ का लाइट, ठीक है। जो जो लार्जर साइज है वो रेड लाइट को स्कैटर करते हैं। और उससे भी बड़े अगर पार्टिकल्स हो गए, if the size of the scattering particles is large enough then the scattered light may even appear white, तो जो लाइट स्कैटर होगा वो वाइट भी दिख सकता है, समझे। तो ये तीन पॉइंट आपको यहाँ से ध्यान रखना है। अब आते हैं दूसरे एप्लीकेशन पे, जो कि है why is the colour of clear sky blue, sky का कलर ब्लू क्यों है। तो इसका भी जवाब कहीं ना कहीं Scattering of light में ही छिपा हुआ है, ठीक है। देखते हैं क्या है। The molecules of air and other fine particles in the atmosphere have size smaller than the wavelength of visible light. मतलब जो एयर में मॉलिक्यूल्स है, नाइट्रोजन गैस का मॉलिक्यूल, ऑक्सीजन गैस का मॉलिक्यूल, जो भी डस्ट पार्टिकल्स, क्लाउड वगैरह हो गए, और भी कई सारे पार्टिकल्स, ये सब जो एटमॉस्फेयर में होते हैं, ये सब इनका जो साइज होता है वो लाइट के वेवलेंथ से छोटा होता है, मतलब ये सब वेरी फाइन पार्टिकल्स है, ठीक है। इस लाइन का मतलब यही है कि ये पार्टिकल्स काफ़ी छोटे हैं, काफ़ी छोटे हैं मतलब ये सब कौन सा लाइट स्कैटर करेंगे बताइए। हम अभी आपको बोले थे जो छोटे पार्टिकल्स होते हैं वो ब्लू लाइट को स्कैटर करते हैं, ठीक है। तो देखिए these are, these मतलब ये जो पार्टिकल्स है, हाँ, these are more effective in scattering light of shorter wavelength at the blue end than light of longer wavelength at the red end. तो ये जो पार्टिकल्स है ये ज़्यादा इफेक्टिव है किसको स्कैटर करने में, शॉर्टर वेवलेंथ वाले लाइट को स्कैटर करने में। शॉर्टर वेवलेंथ किसका होता है, ब्लू एंड वाला लाइट, ठीक है, ब्लू वायलेट सब इसमें आते हैं। और Thus, when sunlight passes through the atmosphere, the fine particles in air scatter the blue color shorter wavelength more strongly than red. तो यही बोला गया है कि जब सनलाइट, जो वाइट लाइट है, ठीक है, जो सात रंगों से बना हुआ है, ये जब एटमॉस्फेयर से पास करता है तो एटमॉस्फेयर में जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स है वो ब्लू लाइट को ज़्यादा स्कैटर करते हैं कंपेयर टू रेड लाइट।
समझे इतना? तो इसीलिए चूंकि ब्लू लाइट स्कैटर हो गया तो scattered blue light enters our eyes, वही ब्लू आइज हमें आँख, हमारे आंखों में रीच करता है और हमें लगता है कि स्काई क्या है, ब्लू है, समझे? तो ये हो गया एक का आंसर। अब देखिए, अगर मान लीजिए एटमॉस्फेयर नहीं होता तो, ये ग्रीन सेंटर लाइन क्या हुआ है, क्योंकि ये थोड़ा अलग टॉपिक है, ठीक है, इसके ऊपर अलग से क्वेश्चन बनता है कि अगर अर्थ के ऊपर एटमॉस्फेयर नहीं होता तो there would have, there would not have been any scattering, कोई स्कैटरिंग नहीं होता क्योंकि एटमॉस्फेयर में पार्टिकल्स है और लाइट को स्कैटर करने के लिए पार्टिकल्स चाहिए। अगर एटमॉस्फेयर नहीं तो स्कैटरिंग भी नहीं होगा। Then the sky would have look dark, तब हमें स्काई पूरा काला दिखता। The sky appears dark to passengers flying at very high altitudes, तो वो पैसेंजर जो काफ़ी ऊंचा उड़ते हैं उनको स्कैटरिंग नहीं देखने को मिलता, इसलिए उनके लिए स्काई जो है वो हमेशा ब्लैक दिखता है। सेम केस एस्ट्रोनॉट के साथ भी होगा, उनको भी स्काई ब्लैक दिखता है, ठीक है। As scattering is not prominent at such height, उतने हाइट पे स्कैटरिंग नहीं होता है क्योंकि वहाँ पे एटमॉस्फेरिक जो पार्टिकल्स है वो नहीं होते हैं, समझे। एक और यहाँ पे सब क्वेश्चन एक और बनता है, वो है ये कि क्यों डेंजर सिग्नल जो है वो हमेशा रेड कलर में ही बनाए जाते हैं। वो ट्रैफिक लाइट हो गया, कोई वार्निंग सिग्नल हो गया, ये सब बनाने के लिए लाल रंग का ही क्यों यूज़ किया जाता है। तो इसका रीज़न ये है, देखिए, the red is least scattered by fog और स्मोक। हमें पता है जो एटमॉस्फेरिक पार्टिकल्स है वो हमेशा ब्लू को स्कैटर करते हैं और जो रेड है वो लीस्ट, सबसे कम स्कैटर होता है, ठीक है। Therefore it can be seen in the same colour at a distance. तो चूंकि ये रेड लाइट स्कैटर्ड नहीं होता है तो ये काफ़ी दूर तक पहुंच सकता है। मान लीजिए ये कोई सोर्स है, मान लीजिए यहाँ पे दो सोर्स, एक है रेड कलर का लाइट और एक है ब्लू कलर का लाइट। यहाँ से अगर ब्लू निकलेगा तो ब्लू तो तुरंत एटमॉस्फेरिक पार्टिकल से क्या हो जाएंगे, स्कैटर हो जाएंगे, इधर ही बिखर जाएंगे। तो जो दूर में इंसान खड़ा है उसको ये लाइट नहीं दिखेगा, ये नहीं देख पाएगा वो, ठीक है। लेकिन अगर रेड लाइट है तो ये चूंकि स्कैटर नहीं होता, ये काफ़ी दूर तक ट्रैवल कर पाएगा और इंसान दूर से भी इसको ईजिली देख पाएगा, ठीक है। तो इसीलिए डेंजर सिग्नल बनाने के लिए हमेशा रेड लाइट्स का, रेड कलर का यूज़ किया जाता है, समझे। अब आते हैं लास्ट टॉपिक पे, colour of the sun at sunrise and sunset. क्या लगता है आपको सन का कलर कैसा होता होगा सुबह में और शाम में? चलिए, हल्का रेडिश होता है। यहाँ पे एक एक्टिविटी है, इस एक्टिविटी से क्वेश्चन तो नहीं आता है लेकिन फिर भी पढ़ लेते हैं। लिखा हुआ है place a strong source S of white light at the focus of a converging lens L, this lens provide a parallel beam of light. बोला गया है कोई भी एक सोर्स ऑफ लाइट यहाँ पे रखिए, ठीक है, और कितना पे रखिए, फोकल लेंथ जितना होता है इस लेंस का, कॉन्वेक्स लेंस का जितना भी फोकल लेंथ है वहाँ पे रखिए। क्यों? क्योंकि इससे फोकल लेंथ पर रखने से फ़ायदा क्या होगा कि जो इसमें से लाइट निकलेगा वो पैरेलल निकलेगा, ठीक है। अब देखिए, allow the light beam to pass through a transparent glass tank T containing clear water. तो ये लाइट को पास कराइए एक ग्लास टैंक से, इसमें साफ पानी है, पास करा दिया। फिर Allow the beam of light to pass through a circular hole C made in a cardboard. फिर एक कार्डबोर्ड में एक सर्कुलर होल बना हुआ है सी, इन सब लाइट को इस सी से पास करवाइए। उसके बाद obtain a sharp image of the circular hole on a screen M N using a second converging lens L two as shown in figure ये। फिर, फिर से एक कन्वर्जिंग लेंस का यूज़ कीजिए और इस सर्कुलर होल का जो इमेज है वो यहाँ पे ऑब्टेन कीजिए स्क्रीन पे, एम एन पे, ठीक है। तो आपको ये सर्कुलर होल दिख जाएगा यहाँ पे। अब क्या कीजिए, dissolve about 200 gram of sodium, uh, sodium thiosulphate in about 2 litre of clean water tank, water taken in a tank. फिर इसमें 200 ग्राम कोई एक केमिकल है सोडियम थायोसल्फेट, वो इसमें मिला दीजिए। Add about 1 to 2 millilitre of concentrated sulphuric acid, ये भी इसमें डाल दीजिए। What do you observe, तो आपको क्या देखने को मिलेगा? तो आप पाएंगे कि यहाँ पे रिएक्शन होने के बाद छोटे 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 सल्फर पार्टिकल्स यहाँ पे बनने लगेंगे, ठीक है। और ये छोटे छोटे पार्टिकल्स जो है ये लाइट को स्कैटर करेंगे, ठीक है। तो आप पाएंगे कि you can observe the blue light from the three sides of the glass tank. ये ग्लास टैंक का तीनों साइड, एक ये साइड, एक इसका पीछे वाला साइड और एक ये वाला साइड, ठीक है। इस तीनों साइड से आप देखेंगे ब्लू लाइट स्कैटर हो रहा है। इस साइड से आप क्यों नहीं देख पाएंगे, क्योंकि आप यहाँ पे सिर कैसे डालेंगे, ठीक है, यहाँ से नहीं देख सकते। जो चौथा साइड है उसका लाइट जो है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे जब आप लाइट को देखेंगे तो क्या देखने को मिलेगा कि it is interesting to observe at first orange colour देखने को मिलेगा, फिर red colour and then bright crimson red colour on the screen. Red colour का मतलब अप्रॉक्स जो रेड कलर है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से हमें समझ में आ रहा है जो ब्लू लाइट है वो स्कैटर हो गया, जो सल्फर पार्टिकल्स जो यहाँ पे प्रेसिपिटेट हुआ था वो सल्फर पार्टिकल ने ब्लू लाइट को स्कैटर कर दिया, तो बच गया कौन इस लाइट में, रेड लाइट बच गया और वही रेड लाइट यहाँ पे हमें स्क्रीन में देखने को मिला, समझे। तो इससे हमें समझ में आता है कि this activity demonstrate the scattering of light that helps you to understand bluish colour of the sky. तो ये एक्टिविटी से हमें समझ में आ गया कि स्काई का कलर ब्लूइश क्यों होता है, ठीक है, क्योंकि जो स्कैटर होता है वही दिखता है। और जो रेडिश अपीयरेंस है of sun at the sunrise और सनसेट, ये भी क्यों होता है, देखिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए जब ब्लू लाइट बिखर जाता है तो लास्ट में कौन पहुँचता है, यहाँ पे रेड लाइट पहुँचता है। उसी तरीके से जब स्काई में ब्लू लाइट बिखर जाएगा तो कौन सा लाइट हमारे आंखों में रीच करेगा, रेड लाइट। तो इसलिए जो सनराइज और सनसेट के टाइम में जो सन होता है वो थोड़ा रेडिश अपीयर होता है, ठीक है। तो देखिए, और ख़ासकर से यहाँ पे सनराइज और सनसेट ही क्यों बोला गया है, दोपहर का टाइम क्यों नहीं बोला गया है, समझते हैं उसको। Light from the sun near the horizon, sunrise और सनसेट के टाइम में सन क्या होता है, नियर द होराइजन होता है। तो उस समय जो सनलाइट है वो passes through thick layer of air and large distance, एक एयर काफ़ी एयर से गुजरता है और काफ़ी लंबा दूरी कवर करता है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे अगर कोई इंसान खड़ा है तो ये डिस्टेंस ज़्यादा है कि ये डिस्टेंस ज़्यादा है, तो आप आराम से देख के बोल सकते हैं कि ये डिस्टेंस इससे ज़्यादा है, ठीक है। तो लार्ज डिस्टेंस कवर करता है और लार्ज अमाउंट ऑफ एयर से पास करता है।
in the earth atmosphere before reaching our eyes. ठीक है, तो near the horizon most of the blue light and shorter wavelength are scattered away by the particles. तो ये लाइट चूंकि लॉन्ग डिस्टेंस कवर कर रहा है तो इसमें भी जितने भी ब्लू लाइट है और शॉर्ट वेवलेंथ वाले जो लाइट है वो स्कैटर हो जाते हैं। तो बच गया कौन इस लाइट में? रेड लाइट, वही लाइट हमारे आंखों में रीच करेगा, पहुंचेगा। ठीक है, तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है, therefore the light that reaches our eyes is of longer wavelength. Longer wavelength मतलब कौन सा लाइट पहुंचेगा हमारे आंखों में? Red light. This give rise to reddish appearance of the sun, समझे? लेकिन दोपहर के टाइम में क्या होता है, ये देखिए, however light from the sun overhead, sun हमारे ठीक ऊपर होता है तो रिलेटिवली शॉर्टर डिस्टेंस वो ट्रैवल करता है। ठीक है, ये रहा, दोपहर के टाइम में थोड़ा डिस्टेंस कम होता है। तो at noon the sun appears white as only a little of blue और एंड वायलेट कलर्स आर स्कैटर्ड। दोपहर के टाइम में बहुत कम ब्लू लाइट स्कैटर होता है, लेस ब्लू स्कैटर्ड, जिस वजह से सारा का सारा जो कलर है वह हमारे आंखों में रीच करता है और हमें लगता है कि जो सन है वो थोड़ा वाइटिश अपीयर होता है, समझे? तो जो ब्लू से अंडरलाइन किया हुआ है वो समझाया गया है कि सन का कलर सनराइज और सनसेट के टाइम में रेडिश क्यों होता है, और जो ग्रीन से अंडरलाइन किया हुआ है वो समझाया गया है कि इसमें दोपहर के टाइम में सन वाइटिश क्यों अपीयर होता है, ठीक है, या फिर रेडिश क्यों नहीं होता है, समझे? तो इसी के साथ ये चैप्टर एंड हो जाता है। जैसे जैसे हम अंडरलाइन किए हैं वैसे वैसे अंडरलाइन कर लीजिए, और जो जो हम बात हम बोले हैं, क्वेश्चंस बोले हैं, उसको आप एक सेपरेट कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है, ये आपका नोट्स होगा। तो अब हम देख लेते हैं एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये तो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया। और ये जो लास्ट का चार क्वेश्चन है ना, 10 11 12 13, ये भी हमने पढ़ते वक्त ही डिस्कस कर लिया। वाई डू स्टार्स ट्विंकल देख लिया हमने, प्लैनेट्स क्यों ट्विंकल नहीं करते हैं वो भी हमने देख लिया, सन रेडिश क्यों अपीयर होता है मॉर्निंग के टाइम पे वो भी हमने देख लिया, स्काई जो है वो एस्ट्रोनॉट को डार्क क्यों दिखता है, ब्लू क्यों नहीं दिखता है, वो भी हमने देख लिया। तो ये सारा क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिया है, ठीक है। इतना ही चीज़ आपको प्रिपेयर करना है यहाँ से। और इस क्वेश्चन का जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको सब एक जगह पे चाहिए तो आपको पता ही है क्या करना है। आप सीधा मेरे वेबसाइट पे जाएंगे W W W dot C B S E guidance web dot com पे जाके क्लास टेन वाले सेक्शन पे चैप्टर के नेम पे क्लिक करेंगे, आपको सारा क्वेश्चन एक जगह पे मिल जाएगा। आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा एक बार, काफ़ी हेल्प मिलेगा आपको उससे, ठीक है। चलिए वीडियो को एंड करने से पहले एक छोटा सा होमवर्क देंगे आपको। आप ये क्वेश्चन देखिए, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया है। पसंद आया तो ज़रूर एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए, ठीक है, ताकि उनका भी हेल्प हो जाए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और आप एक बार प्लेलिस्ट सेक्शन विजिट कीजिए, वहाँ पे देखिए अलग-अलग सब्जेक्ट के वीडियोस आपको मिलेंगे, आपको उससे भी काफ़ी हेल्प मिलेगा, ठीक है। और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न या फिर डाउट रह गया है तो आप वो भी कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए इसी के साथ एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.